जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है आपके online shikshan यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपको पता होगा कि हमने पिछले चार सेट कर लिए हैं NTPC और group d के, जिसमें कि प्रीवियस ईयर में हम लोग देखें कैसे किस टाइप से क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस टाइप्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, जिसमें हम लोग फैक्ट के साथ पढ़ते हैं और साथ में क्वेश्चन के साथ जितने भी उसके अराउंड में चारों तरफ जो जो क्वेश्चन बनते हैं सब आपको बताया जाता है। तो उसी तरह उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग पांचवें सेट की बात करेंगे। तो जो लोग नहीं देखे हैं पिछला सेट, वो पिछला सेट देखें, और जिनको भी बेसिक से बिल्कुल क्लास चाहिए हर सब्जेक्ट का, आए प्लेलिस्ट में, वो सारे क्लास को बिल्कुल बेसिक से भी देख सकते हैं। पॉलिटी, जियोग्राफी, हिस्ट्री, करंट के हर एक टॉपिक, करंट डेली सुबह भी होता है पर डे, उसको देख सकते हैं, मैथ, रीजनिंग, मतलब सब कुछ बिल्कुल फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करते चलें। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। देखिएगा ध्यान से और लास्ट तक देखेंगे, जो उन्हीं को फ़ायदा होने वाला है। जो बीच में छोड़ के चले जाते हैं उनको थोड़ा फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों, ठीक है, क्योंकि लास्ट तक हम बहुत सादे क्वेश्चन तो एक हैं, यहाँ पे क्वेश्चन तीस लिए हुए हैं, लेकिन क्वेश्चन अगर पहला बोलेंगे इसके साथ आपको बहुत सारे फैक्ट, मतलब इसके अराउंड में जितने भी फैक्ट बनेंगे सब कुछ बता देंगे। जैसे देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोलोमीटर। बोलोमीटर मापन की युक्ति एक युक्ति है, बताइए बोलोमीटर से हम लोग आ, क्या मेजर करते हैं? तो आप बताएंगे बोलोमीटर से हम लोग क्या मेजर करते हैं, ऊष्मीय विकिरण। क्या मेजर करते हैं दोस्तों, ऊष्मीय विकिरण। अब यहाँ पे अगर यह क्वेश्चन आ गया तो हम लोग इसके साथ देखिए कितने क्वेश्चन करते हैं। अब आपको पता है कि एरोमीटर, एरोमीटर पता होगा, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एरोमीटर। एरोमीटर पता ही एरोमीटर से क्या मेजर किया जाता है, वायु एवं गैस का, वायु और गैस के भार का घनत्व। ठीक है, वायु और गैस के भार का घनत्व मेजर करते हैं दोस्तों, ठीक है ना, घनत्व मेजर किया जाता है। इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट देखें तो बताइए आप लोग एक्टिनोमीटर, एक्टिनोमीटर दोस्त बताइए तो एक्टिनोमीटर, एक्टिनोमीटर से क्या मेजर किया जाता है, एक्टिनोमीटर तो बताएंगे एक्टिनोमीटर से जो सनरेज आती है ना, सनरेज, उसकी इंटेंसिटी यानी कि तीव्रता, सनरेज की इंटेंसिटी, ठीक है दोस्तों, यह मेजर किया जाता है, आप लोग ध्यान में रखेंगे। फिर इसके बाद अगर नेक्स्ट देखा जाता है तो बताएंगे आप लोग कि हम लोग एनीमोमीटर से क्या मेजर करते हैं, तो एनीमोमीटर से वायु की गति और शक्ति, जो आपका आप डी में दिया हुआ है, वायु की गति मेजर की जाती है, किसे दोस्तों, एनीमोमीटर से याद रखेंगे। अच्छा ये बताइए ऑडियोमीटर से क्या मेजर किया जाता है, ये तो बहुत लोगों को पता होगा, ऑडियोमीटर, ऑडियोमीटर, ऑडियोमीटर से क्या मेजर किया जाता है तो बताएंगे ध्वनि की तीव्रता। जो ध्वनि होती है, साउंड होती है आपकी, ध्वनि की तीव्रता। ध्वनि हमेशा ठोस में ट्रेवल करती है दोस्तों, ठीक है। उसके लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, ठोस, द्रव, गैस। लेकिन अगर पूछा जाता है सबसे तेज़ किस में ट्रेवल करेगी तो ठोस में ट्रेवल करेगी, ठीक है दोस्तों। और निर्वात में बिल्कुल ट्रेवल नहीं करती है, इसको याद रखेंगे। इसके बाद और देख लेते हैं मेजरमेंट, जैसे बैरोमीटर है तो बैरोमीटर के लिए बताइए कौन बताएगा बैरोमीटर। आप लोग शेयर करते रहिए दोस्तों, ठीक है ना, अपने फ्रेंड को बुलाइए शेयर करके यहाँ पे क्लास चल रहे हैं। बताइए बैरोमीटर से क्या मेजर करते हैं तो बताएंगे वायुमंडलीय दाब, वायुमंडल का दाब, ठीक है दोस्तों। जो हमारे आसपास है हवा है इस समय, हम लोग को प्रेशर हमेशा हवा का प्रेशर रहता है, हम लोग के शरीर के जो ब्लड होते हैं उनके प्रेशर की वजह से हम लोग को थोड़ा अनुभव नहीं हो पाता है। नहीं तो अगर हम लोग ऊंचाई पे जाएँ तो हमको पता चल जाएगा कि हमारे जो ब्लड का प्रेशर होता है वो ज़्यादा हो जाएगा। ऊपर जाने पर जो हवा का प्रेशर होता है दोस्तों वो कम हो जाता है, क्योंकि हवा दूर दूर फैल जाती है। इस वजह से क्वथनांक जो होता है वहाँ पे बढ़ जाता है, इसको याद रखेंगे ऊंचाई पे जाने पर। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं तो अमीटर बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। अब ये मीटर का क्वेश्चन भी इसमें आएगा शायद, ठीक है। अमीटर, विद्युत धारा क्या मेजर करते हैं इससे, अमीटर से विद्युत धारा दोस्तों, ठीक है ना। विद्युत धारा किस परिपथ में कितना विद्युत प्रवाहित हो रही है इसको मेजर किया जाता है। क्रोनोमीटर बताइए, क्रोनोमीटर, क्रोनो क्रोनोमीटर कौन बताएगा, बहुत लोग बता देंगे। क्रोनोमीटर, क्रोनोमीटर से जहाज, जो जहाज का बिल्कुल कहाँ पे पहुँचा है, कौन सा जहाज किस जगह है, उसका सटीक समय, यानी कि जहाज़ों का सटीक समय, जहाज़ों में जो सटीक समय ज्ञात करने के लिए लगा होता है वह क्रोनोमीटर ही होता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए अगर और देख लेते हैं, बताइए फैदोमीटर, मोस्ट इंपॉर्टेंट, फैदोमीटर बहुत लोग जानते होंगे। फैदोमीटर, फैदोमीटर बताइए तो फैदोमीटर किस लिए यूज होता है, तो बताएंगे समुद्र या नदी में के अंदर गहराई को मेजर किया जाता है, ठीक है। इस तरह डायनेमो होता है दोस्तों, डायनेमो जो डायनेमो होता है, पहले तो यह जान लीजिए डायनेमो जो होता है वो मैकेनिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करता है, ठीक है। इस तरह एक मोटर होता है, मोटर जो करता है काम करता है विद्युत मोटर को, सॉरी विद्युत एनर्जी को वह मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, मतलब इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number C is right answer, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, यह प्रोबेबिलिटी बनेगी कि आपके एग्जाम में इस बार आएगा, आप लोग ध्यान से पढ़ते रहिए। क्वेश्चन नंबर दो क्या बोल रहा है, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति किस वर्ष लागू की गई। देखिए इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, तो किस वर्ष लागू की गई अगर पूछा जाता है तो बता देंगे उन्नीस सौ इकहत्तर। लेकिन इसको लागू करने में जो पैमाना डिसाइड किया गया था, जो मान्यता प्राप्त होने के पहले, पहले कोई चीज़ बनता है फिर उसके बाद पास होती है बिल ना, तो आप लोग याद रखेंगे कि जब यह मान्यता प्राप्त होने से पहले कब यह इसको तैयार किया गया तो मानक को बताएंगे उन्नीस सौ सड़सठ में यह तैयार हो गया था बिल्कुल। लेकिन लागू जो हुआ पूरे विश्व में कब लागू हुआ तो उन्नीस सौ इकहत्तर। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति का मतलब यही हो गया दोस्तों कि एक ऐसी पद्धति जिससे कि पूरे देश, पूरे वर्ल्ड में एक ही अगर पद्धति होगा, जैसे किलोग्राम है, समय है, ठीक है, केल्विन है, तो ये सब क्या है, एक आपके जो मूल मात्रक होते हैं, मूल राशियाँ। अभी बताते हैं आपको कितने प्रकार की राशियाँ होती हैं। तो यही सारी राशियाँ हर हर जगह यूज होते हैं जो आपके मूल राशियाँ हैं, इसी को बोला जाता है अंतर्राष्ट्रीय पद्धति, ठीक है ना। चलिए मूल राशियों की, अच्छा आप देख लीजिए आप तो दो प्रकार की राशियाँ होती हैं, एक मूल राशि होता है मतलब फंडामेंटल यूनिट, फंडामेंटल यूनिट, और एक होता है दोस्तों डेराइव यूनिट, जो कि फंडामेंटल से हमको मिलता है, डेराइव यूनिट। दोस्तों जो फंडामेंटल यूनिट होता है सात मूल राशियाँ इसके अंदर आती हैं। लेंथ, लेंथ का मात्रक मीटर, समय यानी कि टाइम, टाइम का मात्रक सेकेंड बता देंगे। इसके बाद आपका आ जाता है, इसके बाद आ जाता है आपका मास यानी कि द्रव्यमान, मास का यूनिट बता देंगे केजी, ठीक है, किलोग्राम। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों आपका तीन हो गया ना, नेक्स्ट आ जाता है आपका ताप यानी कि टेम्परेचर। टेम्परेचर का देखिए मात्रक बच्चे लगा के आ जाते हैं सेंटीग्रेड, लेकिन केल्विन होता है, आप लोग याद रखेंगे केल्विन, ठीक है, केल्विन होता है। सेंटीग्रेड बराबर कितना हो जाता है दोस्तों, तो बता देंगे के माइनस, के माइनस नहीं, के प्लस दो सौ तिहत्तर यह होता है, आप लोग याद रखेंगे। सॉरी गलत हो गया, यहाँ पर देखिए तो के इजकल टू होता है ना, के इजकल टू सी प्लस दो सौ तिहत्तर होता है, ये याद रखेंगे आप लोग, ठीक है ना, दो सौ तिहत्तर यह फार्मूला होता है, इसको याद रखेंगे आप लोग, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अच्छा इसके बाद क्या आ जाए, ज्योति तीव्रता यानी कि luminous intensity, luminous intensity, luminous intensity का मात्रक क्या हो जाता है, तो बता देंगे आप लोग कि कैंडला, क्या होता है दोस्तों, कैंडला, कैंडला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके group d और NTPC के लिए जितने भी मात्रक हैं सब के सब पूछे जाएंगे, हर सेट में पूछे जाएंगे, कोई ना कोई मात्रक याद रखेंगे। पदार्थ की मात्रा, सातवां क्या है, पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा याद रखेंगे। इसमें पदार्थ की मात्रा का राशि क्या, मात्रा क्या है, तो बता देंगे मोल, मोल, ये तो राशि हो गया। अब सात मूल राशियां आपको पता चल गया कौन कौन से, लंबाई, समय, द्रव्यमान, ताप, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की मात्रा। इसके बाद दो और होते हैं, पूरक राशि से बोला जाता है, कौन कौन से, समतल कोण, समतल कोण, एक होता है घन कोण, घन कोण, घन कोण, ठीक है दोस्तों, घन कोण। जो घन कोण होता है दोस्तों उसका मात्रक अगर पूछा जाता है तो बताएंगे स्टेरेडियन, और जो समतल समतल कोण होता है उसका मात्रक होता है रेडियन, याद रखेंगे। ये पूरक मात्रक हैं दोस्तों, ठीक है ना। और डेराइव मात्रक बहुत सारे हैं जो कि हमको इसी मूल मात्रकों से ही मिलते हैं, डेराइव मात्रक, तो उसको आप लोग जैसे बल हो गया आपका, बल का मात्रक न्यूटन हो गया, इस तरह जू, जूल हो गया, वर्क का मात्रक, तो इस तरह बहुत सारे मात्रक हमको मिल जाएंगे, है ना, जो डेराइव्ड मात्रक के अंतर आ जाते हैं, डेराइव राशियों के अंतर्गत आ जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, बी इज राइट आंसर, ठीक है ना। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का क्वेश्चन याद रखेंगे। यह आपके NTPC का पिछला तीन सेट हम देखें उठा के, तीन चार सेट देखें, सब में पूछा गया है दोस्तों, ठीक है। इसको आप लोग नोट डाउन कर लेंगे कॉपी पे, क्योंकि हम लोग टाइप करके यहाँ पे जब लाते हैं इसको तो हम लोग देखते हैं कितने सेट में पूछा गया है, तो आपको बता रहे हैं तीन से चार सेट में पूछा गया है, ठीक है। पिछली बार जो लगातार तीन चार हम सेट ही उठाए, तीन चार, तो तीनों चार सेट में पूछा गया था, इसको आप लोग देखेंगे। अब देखिए सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की, तो इसका डायरेक्ट आंसर पहले देख लीजिए, गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। अब आपको हम बताते हैं कुछ संगठन और इसके संस्थापक, ठीक है ना।
कुछ संगठन के बारे में बता दें, जैसे कि आत्मीय सभा, आत्मीय सभा, आत्मीय सभा, आत्मीय सभा का स्थापना जो हुआ था 1815 में राजा राम मोहन राय ने किया था। इसी तरह ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा दोस्तों, ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा की स्थापना जो हुई थी उन 1828 में हुई थी। इसकी भी स्थापना जो किए थे, संस्थापक जो थे इसके राजा राम मोहन राय ही थे। तो दोनों के आत्मीय सभा, ब्रह्म सभा, आत्मीय सभा 1815 में और ब्रह्म सभा 1828 में, दोनों के संस्थापक Raja Ram Mohan Roy. Most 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 important है, इसको आप लोग याद करते चलें। जो फैक्ट बताया जा रहा है उसको आप लोग अपनी कॉपी पे नोट करते चलें। इसके बाद देखिए तीसरा जो बता रहे हैं हम आपको, तत्वबोधिनी सभा। क्या दोस्त? तत्वबोधिनी, तत्वबोधिनी सभा, इसको आप लोग नोट करेंगे। तत्वबोधिनी सभा जो बनाया गया था देवेंद्रनाथ टैगोर, देवेंद्रनाथ टैगोर, एक बार क्वेश्चन में तो ये भी पूछ लिया, जो देवेंद्रनाथ टैगोर हैं वो किसके पिताजी थे, या फिर रविंद्रनाथ टैगोर के पिता का नाम बताइए, तो देवेंद्रनाथ टैगोर बता देंगे, ठीक है ना। देवेंद्रनाथ, देवेंद्रनाथ टैगोर, ठीक है दोस्तों, टैगोर, देवेंद्रनाथ टैगोर। अब जो देवेंद्रनाथ टैगोर थे, तत्वबोधिनी सभा का स्थापना कब किए थे, संस्थापक थे या देवेंद्रनाथ टैगोर, इसकी स्थापना अठारह सौ उनतालीस याद रखेंगे, ठीक है ना, अठारह सौ उनतालीस याद रखेंगे। इसके बाद आ जाता है नेक्स्ट प्रार्थना सभा, प्रार्थना समाज, ये तो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग को पता होगा। प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज की स्थापना डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने किया था। पांडुरंग, पांडुरंग ने किया था। कब किया था ये अभी डेट भी याद रखिएगा क्योंकि डेट भी पूछता है, अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ सड़सठ में किए थे, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है जैसे कि आर्य समाज, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये तो पिछले वाल का अगर आप लोग R P F S I का पेपर उठाएंगे उसमें अगर दस सेट हुआ था, दस सेट में समझिए छः सेट में यह क्वेश्चन पूछा गया था, same to same question. Arya Samaj की स्थापना डॉक्टर सॉरी स्वामीनाथ स्वामी दयानंद सरस्वती, क्या बताएंगे, स्वामी स्वामी दयानंद ने किया था, ठीक है ना, दयानंद ने किया था, स्वामी दयानंद ने किया था। कब किया था तो बता देंगे कब किया था दोस्तों, बता देंगे आर्य समाज की स्थापना 1875 में हुआ था, ये याद रखेंगे। फिर इसके बाद आ जाता है रामकृष्ण मिशन। रामकृष्ण मिशन की स्थापना कौन किया था तो बता देंगे स्वामी विवेकानंद जी ने अठारह सौ संतानवे में किया था, ठीक है ना। इसके बाद आ जाता है सत्य सत्य शोधक समाज की स्थापना, जिसका जिसके संस्थापक थे ज्योतिबा फुले, यह अठारह सौ सैंतीस में किए थे दोस्तों, अठारह सौ सैंतीस में किए थे। ज्योतिबा फुले लेडीज़ नहीं है, इसको याद रखेंगे, यह जेंट्स हैं, ठीक है ना। ज्योतिबा फुले, यह सत्य सत्य शोधक समाज की स्थापना अठारह सौ सैंतीस में की थी, सॉरी किए थे दोस्तों, ये कभी कभी कंफ्यूज जाता है इनको लेके। अब देखिए फॉरवर्ड ब्लॉक, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष बाबू हमारे किए थे अठारह सौ उनतालीस में, ठीक है, अठारह सौ उनतालीस में। अठारह सौ अड़तीस में इन्होंने आईएनसी की अध्यक्षता की थी। कहाँ पे की थी आप बताएंगे, मोस्ट प्रोबेबिलिटी पिछले वाले सेट में हम डिस्कस पूरा इनके बारे में किए हैं, बस आप लोग डेट लिखिएगा कहाँ पे किए थे, आ, इनकी अध्यक्षता कहाँ पे थी, की थी, किए थे अठारह सौ अड़तीस में आईएनसी की। इसके बाद स्वराज पार्टी, स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल ने किया था, मोतीलाल नेहरू ने, मोतीलाल नेहरू ने किया था। कब किया था तो बता देंगे अठारह सौ तेईस में किया था। इसके बाद देखिए दादा भाई नौरोजी को यहाँ पे लेके बात किया गया है, तो दादा भाई नौरोजी के बारे में कुछ बात कर लें, जैसे कि दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहते हैं ना, ओल्ड मैन ऑफ इंडिया। तो 1906 और अठारह सौ छियासी और अट्ठारह सौ तिरानवे, ये तीनों डेट इंपॉर्टेंट इस वजह से हो जाता है क्योंकि इन्होंने कलकत्ता में आईएनसी की अध्यक्षता किए थे। तीनों का तीनों याद रखेंगे, ठीक है ना, तीनों का तीनों कलकत्ता अधिवेशन इनका हुआ था आईएनसी का। इसके बाद अठारह सौ छियानवे एक देखिए तो इसमें दिया हुआ है एक महात्मा गांधी का बेलगाम, बेलगाम अधिवेशन कर्नाटक में है, बेलगाम एक जगह है, वहीं पे चालीसवां अधिवेशन इनका आईएनसी का चालीसवां अधिवेशन था, एकमात्र अधिवेशन जो गांधी जी द्वारा किया गया था बेलगाम अधिवेशन 1924 में, याद रखेंगे, ठीक है ना, 1924 में आईएनसी की अध्यक्षता यानी, ठीक है ना। इसके बाद आ जाता है जो दोस्तों 1911 और एक डेट है आपका अठारह सौ छियानवे। देखिए जो 1911 में हुआ था आईएनसी का अध्यक्षता किसने की थी तो बताएंगे रहीमतुल्ला साहनी ने कलकत्ता अधिवेशन में। और इसी समय अठारह उन्नीस सौ ग्यारह में ही देखिए दोस्त उन्नीस सौ ग्यारह अठारह सौ छियानवे की बात बता रहे हैं, अठारह सौ छियानवे फिर सुनिएगा, अठारह सौ छियानवे में रहीमतुल्ला साहनी ने कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गीत, मतलब कि इनके अध्यक्षता में पहली बार वंदे मातरम गीत गाया गया था, तो याद रखेंगे, पूछ लिया जाता है वंदे मातरम गीत सबसे पहले कब गाया गया था तो बताएंगे अठारह सौ छियानवे में। ये भी पूछ लिया जाता है अठारह सौ छियानवे में आईएनसी की अध्यक्षता किसने किया था, बताएंगे रहीमतुल्ला साहनी ने, ठीक है, इसको याद रखेंगे, ये कलकत्ता अधिवेशन में हुआ था। अब इसके बाद उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ ग्यारह में हमारा दिल्ली बना था, मतलब तैयार हुआ था, और इसी तरह 1912 में बिल पारित हो जाता है और वो कैपिटल बना दिया जाता है दिल्ली, ठीक है ना, इंडिया का। अब देखिए 1911 में जो विशन नारायण जी थे, विशन नारायण जी, इन्होंने आईएनसी की अध्यक्षता किए थे। विशन नारायण जी की अध्यक्षता में ही सबसे पहली बार जनगण मन गाया गया था, इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, तो सर्वेंट्स ऑफ सोसाइटी की स्थापना किसने किया था तो बता देंगे गोपाल कृष्ण गोखले जी ने किया था दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं क्या है। Question number four, haematite magnetite किसका अयस्क है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें बताने वाले हैं आपको, ध्यान सुनिएगा। देखिए इसका तो आपको पता होगा कि यह लोहा हो जाएगा, लोहा कहाँ पे दिया है, आयरन एफ ई, ठीक है। आप पहले बात एक से लेकर तीस तक जितने भी तत्व आते हैं सबको याद रखेंगे। इसके बाद देखिए जो आपके मेटल होते हैं और नॉन मेटल होते हैं और आपके मेटलॉइड होते हैं, सबको याद करना पड़ेगा आपको। जैसे कि अगर बात करें दोस्तों तो मेटल आपके 91 होते हैं, मेटल मेटल कितने होते हैं, 91 होते हैं, सात मेटलॉइड होते हैं। अब बचे कितने, 91 प्लस सेवन करेंगे तो कितना आ जाएगा, 98 आ गया, 98 आ गया। 98 के बाद कितने बचे, 20 बचे ना। तो 20 जो है दोस्तों, क्योंकि 20 ऐड करेंगे तो 118 हो जाएगा, तो 20 जो है वो आपके क्या हैं, नॉन मेटल हैं। नॉन मेटल 20 हुए, मेटल मेटल कितने हुए 91, मेटलॉइड 7 हुए। तो इस तरह भी क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में, आप लोग याद रखेंगे। जो पहला एस ग्रुप होता है एस वन और एस टू, जो एस वन होता है उसे बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं तो क्षारीय धातु, और जो एस टू होता है उसे बोलते हैं क्षारीय मृदा धातु। हैलोजन ग्रुप कौन सा होता है तो बता देंगे सत्रह, सत्रह समूह, सत्रह समूह को हैलोजन ग्रुप बोलते हैं। जो अठारहवां समूह होता है उसे अक्रिय ग्रुप बोलते हैं, अक्रिय समूह बोलते हैं। इस तरह जो सिल्वर वाला ग्रुप होता है, मतलब कि आप इधर से जब आएंगे पी ब्लॉक में एस होता है, एस पी और डी ब्लॉक होता है ना, पी नहीं डी ब्लॉक, डी ब्लॉक की बात कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पी होता है, यह वाला पी होता है और यहाँ पे डी ब्लॉक। जो डी ब्लॉक में होता है एक सिल्वर होता है, उसके नीचे कॉपर हो जाता है, कॉपर के बाद सिल्वर होता है। तो जो यह वाला ब्लॉक होता है लगभग आपका आ, कौन सा है याद करेंगे आप लोग, जो सिल्वर वाला होता है फोर्टी सेवन, सिल्वर का जो परमाणु क्रमांक होता है फोर्टी सेवन, उसके नीचे वाले जितने भी तत्व होते हैं उसको बोला जाता है सिक्का धातु। कौन सा? सिक्का धातु, आप लोग याद रखेंगे सिक्का धातु बोला जाता है। चलिए हम कुछ अयस्क के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि आपका अगर बोला जाए लोहे का अयस्क कौन कौन से होता है तो बता देंगे आप, हेमेटाइट हो गया, मैग्नेटाइट हो गया, सीडेराइट हो गया, सीडेराइट हो गया, इसके बाद आयरन पायराइट हो गया। अब देखिए हेमेटाइट का अगर देखा जाए फार्मूला क्या होगा तो बता देंगे F E two O three, F E two O three होता है। इसी तरह मैग्नेटाइट का फार्मूला बताएंगे तो क्या होता है तो F E three O four होता है, ठीक है ना, यह मैग्नेटाइट का होता है। फिर इसके बाद सीडेराइट का क्या होता है तो बता देंगे F E F E C O three होता है, ठीक है, यह होता है सीडेराइट का फार्मूला। इसी तरह दोस्तों देखा जाए तांबा जो कॉपर होता है उसके अयस्क क्या होते हैं तो बता देंगे सी यू टू ओ, इसको बोला जाता है क्यूप्राइट। इस तरह एजुराइट होता है, मतलब कि two C U C O three, two C U C O three, फिर सी यू ओ एच का होल ट्वाइस, यह होता है आपका एजुराइट, ठीक। इसी तरह एक और होता है कॉपर का अयस्क, तो याद रखेंगे मैके मैकेलाइट, और एक होता है कै, कैल्कोसाइट। कैल्कोसाइट का जो फार्मूला होता है सी you to S होता है। ये फार्मूला के साथ आप लोग याद रखेंगे इसको, ये तो बाद में भूल सकते हैं। अब देखिए एल्यूमिनियम का अयस्क, एल्यूमिनियम का बता देंगे bauxite A L two O three two H two O, ठीक, ये होता है। इसके बाद और क्या होता है एल्यूमिनियम का अयस्क बता देंगे क्रायोलाइट। क्रायोलाइट का क्या हो जाता है N A three A L F E, ये हो जाता है, ये होता है क्रायोलाइट। इसके बाद होता है कोरंडम, ठीक है, कोरंडम भी होता है, तो इसको भी याद रखेंगे, कोरंडम भी एल्यूमिनियम का ही अयस्क होता है, है ना। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, जैसे क्रोमियम का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए। क्रोमियम का क्या हो जाएगा क्रोमो क्रोमोइट, क्रोमोइट यानी कि फार्मूला क्या है तो F E O C R two O three, यह हो जाता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखिए इसमें क्या पूछ रहा है कि सेलीबीज सागर कहाँ स्थित है, तो बता देंगे सेलीबीज सागर जो है आर्कटिक महासागर में स्थित है। आर्कटिक महासागर, जैसे कि आपका इधर आपका नॉर्थ अमेरिका हो गया, इधर आपका साउथ अमेरिका हो गया, यहाँ पे अफ्रीका हो गया, और यहाँ पे यूरोप, यूरोप से सटा हुआ एशिया, इधर ऑस्ट्रेलिया हो गया, है ना दोस्तों। और ऊपर जो होता है आर्कटिक सेक्टर होता है पूरा, यहाँ पे आपका रूस होता है, रूस के ऊपर आर्कटिक सेक्टर, और ऑस्ट्रेलिया से सटा हुआ इधर, इधर तो न्यूजीलैंड हो गया, न्यूजीलैंड दोस्त है, देश एक है, न्यूजीलैंड के नीचे यहाँ पे अंटार्कटिका सेक्टर है, अंटार्कटिका जो कि बहुत ज़्यादा ठंडी प्रदेश है। और यह वाला भी रूस का जो इधर वाला आपका पूर्व वाला एरिया है, पूरा साइबेरियन एरिया है, वहाँ भी बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है। तो जो यह आर्कटिक सेक्टर है दोस्तों, यह वाला आर्कटिक सेक्टर पूरा, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है सेली, मतलब कि यहीं पे आपका सेलीबीज है, सेलीबीज सागर यहीं पे स्थित है, जो आपका यहाँ वाला सेक्टर है रूस का, बिल्कुल ऊपर वाला नॉर्थ वाला सेक्टर है, वहीं पे सेलीबीज सागर है। तो आप लोग को लोकेशन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग कुछ बातें कर लेते हैं, जैसे मध्य अमेरिका में सात देश आते हैं। मध्य अमेरिका की बात किया गया है ना, तो मध्य अमेरिका में कितने देश आते हैं, सात देश आते हैं। सातों देश का नाम सुनिए, बेलीज, बेलीज आता है, फिर इसके बाद कोस्टा आता है, कोस्टा, ठीक है, कोस्टा भी एक देश है, कोस्टा, बेलीज, रिका, ठीक है, कोस्टा रिका, कोस्टा रिका दोनों एक ही में है, इसको याद रखेंगे, कोस्टा रिका और बेलीज। इसके बाद आ जाता है अल सल्वाडोर, ग्वाटेमाला, होंडुरास, ठीक है, होंडुरास, निकारागुआ और एक लास्ट है पनामा। पनामा जो कैनाल है दोस्तों, उससे नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका कनेक्ट होता है ना, इसको आप लोग याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, अच्छा नेक्स्ट एक, एक, एक और क्वेश्चन और देख लीजिए। यहाँ पे बोला है ना दक्षिण पूर्व एशिया, तो दक्षिण पूर्व एशिया में कितने कंट्री आते हैं कौन बता देगा? तो आप लोग याद रखिए दक्षिण पूर्व एशिया में आसियान, जो आसियान, आसियान एक संगठन भी हमारा है ना, आसियान एक संगठन है, आसियान संगठन में दस कंट्री आते हैं, वो दसों के दसों आपके एशिया के साउथ ईस्ट के होते हैं। जैसे आपका ये भारत है तो भारत का ये वाला पोर्शन साउथ ईस्ट वाला एरिया, तो साउथ ईस्ट में कितनी कंट्री हैं तो बता देंगे, साउथ ईस्ट मतलब कि दक्षिण पूर्व एशिया में कितने कंट्री आ जाते हैं, तो सबका नाम सुनिए। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का कैपिटल कलीमंतर, पहले जकार्ता था, अब जकार्ता डूबने लगा है तो उसका जो कैपिटल है उसको बोर्नियो द्वीप पे शिफ्ट कर दिया गया है, ठीक है, तो याद रखेंगे कलीमंतर है। थाईलैंड है, थाईलैंड भी आ जाता है आपका दक्षिण पूर्व एशिया, थाईलैंड का कैपिटल बैंकॉक। सिंगापुर भी दक्षिण एशिया का कैपिटल कंट्री है, सिंगापुर का कैपिटल सिंगापुर सिटी। इस तरह वियतनाम, वियतनाम भी दक्षिण पूर्व एशिया का ही कंट्री है, इसका कैपिटल हनोई है, वियतनाम का कैपिटल हनोई। इस तरह फिलीपींस, फिलीपींस के जस्ट पास में एक आपका स्पार्टबोरो द्वीप है, इसको भी याद रखेंगे, जहाँ पे चाइना इस समय विवाद वगैरह बना रहा है, अपना अपना उसको हड़पना चाहता है नाइन डैश लाइन से, तो यह विवाद बाद में हम लोग देखेंगे, या फिर आप चैनल पे आइए, पूरा पड़ा हुआ है प्लेलिस्ट में, सब कुछ देख सकते हैं। इसके बाद फिलीपींस, फिलीपींस भी साउथ ईस्ट का ही देश है, साउथ ईस्ट एशिया का। फिलीपींस का कैपिटल मनीला। म्यांमार भी है, कंबोडिया है, लाओस है, ब्रुनई है और तिमोर लिस्ट है। तिमोर लिस्ट बिल्कुल लास्ट में आ जाता है, जैसे आपका ये एशिया है पूरा, एशिया में बिल्कुल लास्ट में एक द्वीप है तिमोर के नाम से, ठीक है, इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। Question number six, question number six में क्या बोल रहा है दोस्तों, तो याद रखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश था। ग्रामीण प्रशासन के नाम से कौन सा राजवंश जाना जाता था, तो आप लोग इसको डायरेक्ट याद रखेंगे, क्योंकि आपको अगर पूरा डिटेल में पढ़ना है तो आप लोग आइए प्लेलिस्ट में हिस्ट्री का बिल्कुल डिटेल में, ठीक है, आयुषी मैम ने बिल्कुल डिटेल में क्लास चलाया हुआ है, आप लोग देखिए, बहुत मज़ा आ रहा है दोस्तों। उसमें बहुत सारे बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हैं मैम से, ठीक है, उनको बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं। आप भी आइए और अपना उनके साथ सारे मतलब कि जितने भी हिस्ट्री के टॉपिक हैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट हुए हैं, तो आप लोग देखिए, ठीक है ना, रोज़ सुबह नौ बजे। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका आंसर चोल, ऑप्शन नंबर बी। जो चंदेल है, चोल है, पांड्य है, ये सब दक्षिण भारत के ही राजवंश थे, ठीक है। जो केरल वाला इलाका हो गया, केरल वाला, उसके ऊपर आपका तमिलनाडु हो गया, सॉरी हम्म, तमिलनाडु नहीं कर्नाटक हो गया, फिर इधर आपका तमिलनाडु हो गया। तो ये सब सारे देशों के जो आपके सॉरी यह भारत देश के जो साउथ वाला एरिया है भारत का, यह बिल्कुल इसी जगह के ये सब जो कि राजवंश हैं, चंदेल, पांडे, चोल, ठीक है, ये सब इधर ही के हैं। तो आप लोग याद रखेंगे दक्षिण भारत के सब राजवंश हैं। हम्म, अब गुप्त काल को क्या कहा जाता क्या कहा जाता था तो बताएंगे स्वर्ण काल कहा जाता था गुप्त काल को, ठीक है। श्री गुप्त ने गुप्त वंश की स्थापना की थी, ठीक है, इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बताएंगे last sorry seven question, seven question last नहीं दोस्तों कि अभी तो थर्टी क्वेश्चन करने हैं हम लोग को, आप लोग बने रहिए। अब देखिए a century is not enough, ये किसकी आत्मकथा है बताइए तो, किसकी आत्मकथा है? मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसको डाल के लिख लीजिएगा क्योंकि हमारे यह सौरभ गांगुली जी की है। किसकी? Option number C is right, Sourav Ganguly ji की a century is not enough इन्हीं की एक आत्मकथा है, आप लोग याद रखेंगे। इसी तरह सुनील गावस्कर की जब बात हुई है, सुनील गावस्कर का बुक का देख लेते हैं कौन कौन से बुक है। ये पहली बात ये जान लीजिए इकहत्तर साल के हो चुके हैं इस समय हमारे दादा, ठीक है ना, याद रखेंगे। सुनील गावस्कर, सुनील गावस्कर का जो बुक है स्ट्रेट ड्राइव, पहला है straight, S T R A I G H T, straight drive, D R I V E, straight drive, ये 2009 में आया था दोस्तों, 2009 में याद रखेंगे। फिर इसके बाद और क्या आ जाता है सुनील गावस्कर का, ठीक है, और क्या आ जाता है सुनील गावस्कर का कौन सा बुक है तो बताएंगे idols, A sorry I D O L S, idols, ये कब आया था तो बताएंगे उन्नीस सौ चौरासी में आया था ये भी बुक, ठीक है ना। इसके बाद और क्या आ जाता है most important sunny days, sunny days, D A Y S, sunny days, ये भी इन्हीं का बुक है। इसके बाद एक और आ जाता है इन्हीं के नाम से सुनील गावस्कर 2019, ठीक है दोस्तों, ये सारी बुक सुनील गावस्कर का है। अच्छा अनिल कुंबले का आया तो अनिल कुंबले का एक बुक देख लेते हैं कौन सा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखेंगे आप लोग, वाइड एंगल और Bishan, wide angle W I D E wide angle, angle, ठीक है ना, और एक कौन सा बताया है Bishan, B I S H A N, ठीक है ना, ये याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कपिल देव को क्या बोला जाता है आप बताएं तो, हरियाणा के हैं कपिल देव, इनको क्या बोला जाता है, इन्हीं के अध्यक्षता में जो उन्नीस सौ इक्यासी वाला वर्ल्ड कप हुआ था हम लोग जीते थे, है ना, मतलब कि यही उस समय कैप्टन थे, तो आप लोग याद रखेंगे इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए अब बताइए यहाँ पे किस खनिज को मूर्खों का सोना कहा जाता है, किस खनिज को मूर्खों का सोना कहा जाता है, तो बताएंगे इसका आंसर तो साफ साफ झलक रहा है, तो आप बता देंगे तुरंत। आठवें नंबर का क्या हो जाएगा आंसर, पायराइट, ठीक है ना, पायराइट हो जाता है। चलिए इसके बारे में तो हम लोग डिस्कस कर लिए हैं पिछले में, मैग्नेटाइट, फ्लोराइट, मतलब सबका हो गया है। अब देखिए मैग्नेटाइट जो है और हेमेटाइट, सिडेराइट, जो मैग्नेटाइट है दोस्तों और हेमेटाइट, सिडेराइट या किसका अयस्क था तो बताए थे हम पिछले में, आयरन का अयस्क था ना, आयरन। आयरन अच्छा बताइए कितने नंबर पे आता है तो बताइए, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron.
आयरन हमारा आ गया बीस के बाद इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, यानी कि इसका परमाणु क्रमांक जो होता है छब्बीस हो जाता है, ठीक है ना। इसको आप लोग याद रखेंगे, छब्बीस होता है। इस तरह आपको एक से लेकर तीस तक तो याद ही कर लीजिए, अगर पचास तक याद हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि डायरेक्ट ही पूछ लेगा। कुछ भी दे दिया आपको, मान लीजिए दे दिया आपको, बताइए आप मरकरी का, मरकरी का बताइए तो परमाणु क्रमांक नहीं याद रहेगा नहीं बता पाएंगे, नहीं याद रहेगा तो बता देंगे अस्सी। इसी तरह पूछ लिया यूरेनियम का बताइए, यूरेनियम का पूछ लिया बताएंगे तुरंत बानवे, ठीक है। थोरियम का पूछ लिया, थोरियम तो बताएंगे नब्बे, ठीक है दोस्तों। इस तरह अगर आपको याद रहेगा तब बता देंगे। जैसे गोल्ड का पूछ लिया और आपसे पूछ लिया सिल्वर का पूछ लिया, तुरंत बताएंगे सिल्वर का कितना होता है, फोर्टी सेवन होता है। तो इस तरह आपको याद रहना चाहिए दोस्तों, है ना। याद नहीं रहेगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगा मामला और एक नंबर अपना छोड़ के चले आएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए यह आप ज्योग्राफी सेशन में पूरा फुल देख सकते हैं, सारे दर्रे के बारे में हमने बताया हुआ है, ठीक है। एलिफेंट दर्रा कहाँ स्थित है, तो ये तो नाम से पता चल रहा है, एलिफेंट दर्रा कहाँ पे स्थित होगा बताइए तो। Option number B is right है, श्रीलंका। अच्छा देखिए श्रीलंका में बहुत सारे, जैसे पाक स्टेट हो गया, मन्नार की खाड़ी हो गई, ठीक है। इसी से श्रीलंका, जैसे यह भारत है, भारत के नीचे श्रीलंका है, यहाँ से लगभग इकतीस किलोमीटर, कितने, इकतीस किलोमीटर इन दोनों का वाटर डिस्टेंस है। आप बताएंगे द्वीपों के बीच का डिस्टेंस कितना है, लगभग इकतीस किलोमीटर है। इकतीस किलोमीटर के बाद भारत आ जाता है इधर और इधर श्रीलंका आ जाता है ना। तो श्रीलंका में पाक स्टेट और मन्नार की खाड़ी, पंबन द्वीप और राम सेतु सब इसी जगह है, इन्हीं दोनों के बॉर्डर पे है, ठीक है दोस्तों। इसका आप आप लोग याद रखेंगे। इसके बाद और देखा जाए तो आप बताएंगे कि अच्छा ये बता दीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट एक कुछ अलग से बातें कर लेते हैं। जो भारत का तटीय राज्य है दोस्तों, तटीय राज्य ये वाला इलाका, तो रफली एक मैप बनाते हैं, आप लोग देखिएगा। तटीय इलाके में कितने राज्य अच्छा सट यहाँ पे टच होते हैं, ठीक है, कितने राज्य हैं हमारे, तो बताएंगे कि राज्य, अपने राज्य के बारे में बात कर रहे हैं तो जैसे गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, कर्नाटक हो गया, ठीक है ना। गोवा के बाद कर्नाटक, कर्नाटक के बाद आपका केरल, केरल के बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, मतलब कितने हो गए, नौ राज्य। कितने बता देंगे, नौ राज्य हैं जो कि भारत से तटीय इलाके से सटे हुए होते हैं, मतलब कि पानी से अपना बॉर्डर शेयर करते हैं, ठीक है, उन्हें तटीय राज्य बोला जाता है। अब बताइए तो सबसे बड़ा तटीय राज्य भारत का कौन सा है जो कि बिल्कुल पानी से बॉर्डर शेयर करता है, तो बताएंगे गुजरात। गुजरात कितना बॉर्डर शेयर करता है, कितने किलोमीटर, बताएंगे बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद महारा इसके बाद तमिलनाडु आ जाता है, तमिलनाडु दूसरे नंबर पर है ना दोस्तों। तमिलनाडु कितना शेयर करता है तो बता देंगे नौ सौ छः किलोमीटर, नौ सौ छः किलोमीटर। अगर तीसरे नंबर पे देखा जाए तो तीसरे नंबर पे आपका आ जाता है, बता देंगे तीसरे नंबर पर आपका छः सौ बावन दशमलव छः किलोमीटर के आसपास, लगभग छः सौ बावन किलोमीटर आप लोग याद रखेंगे, यह महाराष्ट्र आ जाता है ना दोस्तों। इसके बाद सबसे छोटा अगर पूछा जाता है तो गोवा, एक सौ एक किलोमीटर, एक सौ एक किलोमीटर के आसपास में ये अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। और हम लोग तटीय की बात कर रहे हैं, इसमें द्वीप नहीं जोड़ा गया, जिसमें दमन द्वीप, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, अंडमान निकोबार, इसको जोड़ देंगे तो नौ प्लस चार हो जाएगा, नौ प्लस चार यानी कि तेरह आ जाएगा, इसको याद रखेंगे। अच्छा, पूरे भारत का जो स्थलीय सीमा है, ऊपर वाला, पानी वाटर वाले की बात नहीं करें, ऊपर वाला स्थलीय सीमा कितना है, तो स्थलीय सीमा अगर पूछा जाता है तो उसमें सबसे बड़ा, अच्छा सबसे बड़ा बता दीजिए कौन सा राज्य है जो कि सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है भारत से, तो बता देंगे बांग्लादेश है, लगभग चार जीरो नाइन सिक्स किलोमीटर, मतलब चार हज़ार नौ, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर के आसपास में अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, भारत से, याद रखेंगे। दूसरे नंबर पर चाइना आता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पे केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित मुद्दों की जांच, केंद्र राज्य संबंधी मुद्दों मुद्दों की जांच के लिए केंद्र सरकार ने किस आयोग की नियुक्ति की थी? किस आयोग? अब देखिए यहाँ पे आपको आयोग के बारे में बताने वाले हैं, आप लोग ध्यान सुनिएगा तो याद रखिएगा इसका सरकारी आयोग हो जाएगा, option number C is right. ठीक है, मंडल आयोग क्या था? मंडल आयोग, मंडल आयोग के बारे में सुनिए। बीपी मंडल, बीपी मंडल की अध्यक्षता में मंडल आयोग बनाया गया था उन्नीस सौ नवासी में। उन्नीस सौ नवासी में यह एक बिल लाए थे जो कि ओबीसी को 27% आरक्षण की बात किए थे, याद रखेंगे। और यह बिल जाके 1990 में पारित होता है, 1990 में लागू हो जाता है पूरे भारत में, ठीक है ना, ओबीसी के लिए, ठीक है, बैकवर्ड क्लास के लिए। इसके बाद दोस्तों कौन सा आपका आयोग है, आप किसके मंडल आयोग के बारे में बात कर लिए, नानावती आयोग। नानावटी आयोग के बारे में देखिए, यह उन्नीस सौ चौरासी में आया था, याद रखेंगे। नानावटी आयोग जो है उन्नीस सौ चौरासी में आया था। इसमें सिख विरोधी दंगों की बात की गई थी, सिख विरोधी, सिख विरोधी आप लोग को याद होगा जो उस समय दंगा प्रसाद हो रहा था, जिसमें कि हमारी इंदिरा गांधी का डेथ भी हो जाता है, बाद में राजीव गांधी इसके राजीव गांधी, राजीव गांधी को पीएम बनाया जाता है, ठीक है, उनके बेटे। तो आप लोग याद रखेंगे इस चीज़ को, ठीक है ना। चलिए और मंडल की बात कर लेते हैं, जैसे कि कोठारी आयोग है। कोठारी आयोग का मतलब यह कब आया था बता देंगे, उन्नीस सौ चौंसठ में आया था पहले तो, ये याद रखेंगे कब आया था, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कब आया था, डेट याद रखना चाहिए। इसके बाद यह किस किस लिए बनाया गया था तो याद रखेंगे डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी आयोग की अध्यक्षता किए थे। इनके यह आयोग जो है दोस्तों, इसमें स्कूल शिक्षा प्रणाली को लेकर एक नया आकार की बात किया गया था, एक नया उद्देश्य की बात किया गया था। किसके? शिक्षा से लेकर, शिक्षा की बात की गई थी, शिक्षा और स्कूल को, स्कूल को लेकर एक अलग से बातें की गई थी। अब कुछ आयोग के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, जैसे कि केलकर आयोग हो गया, पिछड़ी जातियों पर बात करता है, पिछड़ी जातियों को लेकर, ठीक, केलकर आयोग आप लोग याद रखेंगे, केलकर आयोग पिछड़ी जातियों से लेकर बात करता है। भगवती समिति, एक भगवती आयोग भी है, भगवती, ये किसके बारे में बात करता है तो बता देंगे बेरोजगारी, बेरोजगारी, बेरोजगारी। इस बार तो हमारे मोदी जी के डेट ऑफ बर्थ पर ही, जन्मदिन पर ही लोग बेरोजगारी दिवस मना दिए, ठीक है ना। इसके बाद देखिए हजारी आयोग, हजारी समिति, हजारी समिति, हजारी समिति, तो हजारी समिति ये किस लिए बनाई गई थी तो बता देंगे बेरोजगारी के अनुमान को बताने के लिए, कितने लोग बेरोजगार हैं, कितने परसेंट बेरोजगार हर साल निकल रहे हैं कि हो रहे हैं, इस तरह बे, बेरोजगारी का अनुमान लगाने के लिए हजारी समिति बनाई गई थी। तो इतने आप समिति याद रखेंगे जो हम लोग एक्स्ट्रा पढ़ लिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लेस लेसल पतु, लेसल पतु किस भारतीय राज्य का लोकनृत्य है? अब देखिए यहाँ पे लोकनृत्य के बारे में एक बार आपको बताया जा चुका है, अगर आप लोग पिछला सेट देखे होंगे पूरा, पूरे लोकनृत्य के बारे में बता दिए थे दोस्तों, जितने भी राज्य हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट लोकनृत्य जो पूछे जाते हैं सब बता दिया गया था। यहाँ पे देखिए जो लेस लेसल पतु है, ये आपका उन जो सेट था आप लोग उठा के देखेंगे 2016 वाला सेट, तो उसका बिल्कुल लास्ट वाले सेट में जाएंगे, चार पाँच के लास्ट वाले सेट में, तो वहाँ पे लगभग तीन या चार सेट में इसको आप या पाएंगे, ठीक है। लेसल पतू, देखिए एक नाम ऐसा है कि लोग, बहुत सारे लोग सुने भी नहीं होंगे, तो इसको याद रखेंगे, नागालैंड का यह लोक नृत्य है, ठीक है ना, नागालैंड। अब देखिए केरल का लोक नृत्य बताएंगे, कथकली, कथकली केरल का है। इसके बाद दोस्तों अगर पूछा जाता है आपसे कर्नाटक का, तो कर्नाटक का बता देंगे आप। नेक्स्ट कर्नाटक का है, कर्नाटक का बता देंगे यक्षगान। पिछले वाला जो सेट कराया था उसमें यक्षगान की बात किए थे हम, यक्षगान पूछा गया था, इसमें देखिए नागालैंड का पूछ लिया। इसके बाद अगर गोवा की बात करें तो गोवा में फुगड़ी, फुगड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फुगड़ी याद रखेंगे। फुगड़ी के बाद देखी, देखनी, देख मतलब D E K H N I, देखनी, ठीक है, देखनी हो गया। फिर इसके बाद और आ जाता है आपका ढोला, ढोला नृत्य, ढोला, ढोला, ठीक है दोस्तों, ढोला। इसके बाद गोल गोफ, जी ओ डबल एफ, गोफ नृत्य यह भी है। इसके बाद Kunbi, K U N B I, Kunbi, ये सब कहाँ का है तो बता देंगे गोवा का है। इसके बाद दोस्तों यूपी का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यूपी का बहुत सारा एग्जाम आने वाला है, तो याद रखेंगे रास नृत्य, ख्याल नृत्य, और इसके बाद आपका मयूर नृत्य, धुबिया नृत्य, चरकुला नृत्य, जोगनी नृत्य, कठफोड़वा नृत्य। इसके बाद बिहार का भी एग्जाम बहुत सारे बिहार का एसआई वगैरह का होने वाला है, तो याद रखेंगे कर्मा बिहार का, कर्मा हो गया, छक छ छऊ हो गया, ठीक है, छऊ झारखंड में भी आता है क्योंकि बिहार से ही झारखंड अलग हुआ है तो इस वजह से बिहार में भी होता है, तो छऊ हो गया, झिंझिया हो गया, झिंझिया, झिंझिया, ठीक है दोस्तों, झिंझिया याद रखेंगे, झिंझिया। झिंझिया के बाद धोधो, धोधो रस्सी, फिर इसके बाद गोंडिनी, कौन सा दोस्त, गोंडिन, गोंडिन याद रखेंगे, गोंडिन। इसके बाद दोस्तों आ जाता है गोंडिन के बाद एक और याद रखेंगे मांझी, मांझी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, यह एग्जाम में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर बारह क्या पूछा गया है इसमें, भारत का पहला परमाणु अनुसंधान रिएक्टर कहाँ पे है, मतलब कि कौन सा है, तो बता देंगे आप कौन सा है, अप्सरा, ठीक है ना, अप्सरा। अब बताइए, अच्छा कुछ प्रथम की बातें कर लेते हैं, जैसे कि अगर बात किया जाए, अच्छा ये देखिए पूर्णिमा जो लिखा है ना, पूर्णिमा, ये आपका क्या है, पूर्णिमा बताइए तो। अब साइरस क्या है, साइरस एक स्टार है, ठीक है, डॉग स्टार के नाम से जाना जाता है इसे। यह दोस्तों चमकीला, बिल्कुल अर्थ के बिल्कुल पास का तारा जो बिल्कुल चमकदार है वो कौन सा है, साइरस ही है, आप लोग याद रखेंगे। जो पूर्णिमा है दोस्तों यह बृहस्पति का उपग्रह है, ठीक है, इसको याद रखेंगे आप पूर्णिमा के नाम से। अच्छा, बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है तो बता देंगे गैनीमेड है। सबसे छोटा उपग्रह किस ग्रह का है, किस प्लेनेट का है तो बता देंगे मंगल ग्रह का है। क्या नाम है, फोबोस और डीमोस, ठीक है ना, इसको याद रखेंगे। देखिए पहला परमाणु अनुसंधान केंद्र की बात किया हुआ है तो अप्सरा हो गया इसका आंसर। अब देखिए यहाँ पे कुछ प्रथम की बात कर लेंगे, जैसे प्रथम परमाणु परमाणु पनडुब्बी कौन था तो बताएंगे I N S, I N S चक्र, ठीक है, I N S चक्र था प्रथम परमाणु पनडुब्बी। अगर प्रथम पनडुब्बी की केवल बात करता है, परमाणु न लगाता है तो बता देंगे I N S Kaveri. क्या बताएंगे, I N S Kaveri, ठीक है दोस्तों, कावेरी, इसको याद रखेंगे आप, ठीक है, कावेरी की बात। इसके बाद अगर पूछा जाता है आपसे कि प्रथम विमान वाहक पोत, भारत का प्रथम विमान वाहक पोत तो आईएनएस विक्रांत बताएंगे, आईएनएस विक्रांत, ठीक है ना, विक्रांत, ठीक है। चलिए अगर अब और पूछता है तो बता देंगे आप, भारत का प्रथम मिसाइल पूछता है तो पृथ्वी, ये तो सबको पता होगा, पृथ्वी हो गया। अगर पूछता है भारत का प्रथम आणविक केंद्र तो तारापुर, तारापुर महाराष्ट्र में है, आप लोग याद रखेंगे तारापुर महाराष्ट्र में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ, फटाफट आ जाइए आप लोग और बिल्कुल लास्ट तक देखिए आप लोग, ठीक है, तभी समझ में आने वाला कोई चीज़। अब देखिए यहाँ पे इतना ज़्यादा हम फैक्ट देने वाले हैं आप लोग को कि मज़ा आ जाने वाला है, देखिए ध्यान से बस। अब देखिए सन 1815 में आत्मीय सभा का गठन, अच्छा इसके बारे में हम लोग पीछे चर्चा कर लिए हैं, बहुत सारे सभा के बारे में बात किया, तो इसमें बस आंसर देख लेंगे। 1815 में आत्मीय सभा का गठन किसने किया था, तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो आंसर हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, question number C is right, ठीक है, सी इज राइट हो जाएगा। इसके बारे में हम लोग चर्चा किए थे ना अठारह सौ पंद्रह में। और आपके अठारह सौ पंद्रह के बाद एक और सभा आया था जिसकी अध्यक्षता इन्होंने किया था, क्या नाम था उसका बताइए, ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा जो अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ था, है ना, यह राजा राम मोहन राय ने किया था। तो आप लोग दोनों लोग दोनों याद रखेंगे। इसके बाद दोस्तों अगर देख लेते हैं तो हम लोग, आप लोग बस इतना याद रखिए इसके बारे में। और देवेंद्रनाथ टैगोर तो पता है आपको कि रविन्द्रनाथ टैगोर के पिताजी थे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, इसके बारे में हम लोग पीछे चर्चा किए हैं तो ज़्यादा न करें क्योंकि वीडियो लेंदी बन जाएगी तो बच्चे देखते नहीं हैं। चलिए भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था, तो बता देंगे पिंगले वेंकटैया। कब तैयार किया गया था, मतलब डिजाइन तो इन्होंने तैयार किया गया था, तैयार किया था, लेकिन अगर पूछा जाता है कि कब यह हमारे संविधान सभा द्वारा, हमारे सॉरी हमारे संसद द्वारा अपनाया गया, तो बता देंगे बाईस जुलाई, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। यह सी एच एस एल के एग्जाम में, railway N T P C, U P triple S C, U P S I, Bihar S I सब में पूछा गया है। अब देखिए जो आपका राष्ट्रीय ध्वज होता है दोस्तों इस तरह, तो इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है तो बता देंगे तीन संबंधित दो होता है, लंबाई और चौड़ाई का अनुपात, ठीक है ना, यही बहुत ज़्यादा पूछा गया है। इसके बाद अगर पूछा जाता है आपसे, आपके जो पहली बार किसी महिला ने आईएनसी की अध्यक्षता क्यों की थी, अच्छा ये बता दीजिए आईएनसी की अध्यक्षता के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें अगर पूछ लिया जाए आपसे, आईएनसी की अध्यक्षता उन्नीस सौ सत्रह में की थी, उन्नीस सौ सत्रह में की थी, यह विदेशी महिला थी। अगर पूछा जाता है पहली भारतीय महिला जो आईएनसी की अध्यक्षता की थी तो बताएंगे सरोजिनी नायडू। इन्होंने कब किया था तो बता देंगे उन्नीस सौ पच्चीस में किया था, ठीक है, उन्नीस सौ पच्चीस में। इनका जो अधिवेशन रहता है दोस्तों एनी एनी बेसेंट का, वह रहता है आपका कोलकाता में, और लेकिन जो भारतीय महिला है सरोजिनी नायडू, इनका जो अधिवेशन रहता है वो कानपुर में होता है, कानपुर में, ठीक है। क्लियर कर लीजिए आप, थोड़ा सा स्टार्टिंग में दिक्कत हो गया था, कोई बात नहीं, क्लियर हो गया होगा। एक और महिला थी दोस्तों, उनका नाम था नलिनी सेन गुप्ता, नलनी, नलनी सेन गुप्ता, नलनी, नलनी सेन गुप्ता, इन्होंने कब अध्यक्षता की थी तो बता देंगे 1931 में की थी, ठीक है ना। आईएनसी, यही तीन महिलाएं रहती हैं जो कि आईएनसी की अध्यक्षता करती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह याद रखेंगे, राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक लागू रहता है? तो याद रखेंगे छः सप्ताह के लिए, केवल केवल छः सप्ताह के लिए ही लागू रहता है दोस्तों, ठीक है ना, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अच्छा ये बताइए कि राष्ट्रपति अध्यादेश किस अनुच्छेद में होता बात की गई है? राष्ट्रपति अध्यादेश जो लाता है वो किस अनुच्छेद के द्वारा लाता है? तो बता देंगे 123, और राज्यपाल तो बता देंगे 213। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लेंगे। अच्छा बताइए राष्ट्रपति का वीटो किस अनुच्छेद में है बात किया गया है? तो 111 अनुच्छेद में राष्ट्रपति के वीटो पावर। एक ही हमारे राष्ट्रपति रहते हैं ज्ञानी जैल सिंह ने एक बार बस वीटो का यूज किया था, तो आप लोग याद रखेंगे इसको, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात कर लेते हैं हम लोग, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह में आ, क्या बात किया गया है इसके बारे में देख लीजिए। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप है, आपको पता होगा। अब देखिए अरब प्रायद्वीप के अंदर कितने भी कंट्री आते हैं, जैसे यमन हो गया, बहरीन हो गया, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arab, Jordan, UAE. इससे मैं यूएई और इजराइल के साथ संबंध की बात चल रही है, क्योंकि जितने भी आपके बहरीन सॉरी अरब प्रायद्वीप हैं और यूरोप की कंट्री हैं, लगभग दो तीन को छोड़ दिया जाए तो सारे के सारे वह इजराइल को देश नहीं मानते हैं। तो फिलहाल में तीन चार कंट्री जैसे आपके यूएई हो गए और आपका ब्रिटेन हो गया, यह सब उसको देश मानने लगे हैं ना। तो याद रखेंगे यह सब इफेक्ट है किसका, डोनाल्ड ट्रंप बाबा का, डोनाल्ड ट्रंप बाबा का हमारे, ठीक है ना, यूएस के यूएसए के जो प्रेसिडेंट हैं। इस बार चुनाव भी होने वाला है तीन नवंबर को, ठीक है, आप लोग याद रखेंगे यूएसए में। एक चीज़ और इफेक्ट दे देते हैं दोस्तों, जो यूएसए के राष्ट्रपति होते हैं केवल दो बार, मतलब दो कार्यकाल के लिए चार चार साल के लिए बनते हैं, चार साल के बाद उनका चुनाव होता है। जैसे हमारे यहाँ पाँच साल के लिए होता है, लेकिन अनलिमिटेड टाइम के लिए, जब तक आप जीतते हैं तब तक आप बन सकते हैं, लेकिन वहाँ पे केवल दो बार आप जीत सकते हैं, मतलब दो बार ही बन सकते हैं, जीतेंगे तभी दो बार बन सकते हैं, ठीक है ना, और चार साल के लिए केवल आप रहेंगे, है ना। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं दोस्तों, अरब प्रायद्वीप की बात आ गया है तो अरब प्रायद्वीप के बारे में आपको पता चल गया। अरब प्रायद्वीप के पश्चिम छोर पर, जैसे ये अरब प्रायद्वीप है आपका, इधर एशिया पड़ जाता है, ठीक है, इधर ईस्ट में इसके एशिया पड़ जाता है, ईस्ट में एशिया और ईस्ट में भारत भी पड़ जाता है। ये भारत के बिल्कुल अगर देखा जाए तो वेस्ट में ही अरब प्रायद्वीप है, है ना। तो याद रखेंगे जो आपका अरब प्रायद्वीप है उसके पश्चिमी छोर पर, यहाँ पर पश्चिमी छोर पर लाल सागर है, एवं उसके अगर देखा जाए और इसी जगह अकाबा, अकाबा की खाड़ी, अकाबा, अकाबा की खाड़ी भी इसी जगह है दोस्तों, ठीक है, इसी के नाम से जाना जाता है। अगर उत्तर पश्चिम की बात करें इसके, उत्तर पश्चिम का मतलब यह उत्तर हो गया और यह आपका यह उत्तर हो गया और इधर आपका पश्चिम हो गया, मतलब उत्तर पश्चिम की इधर की बात कर रहा है ना। उत्तर पश्चिम की अगर बात किया जाए तो इसके यहाँ ओमान की खाड़ी, इसी जगह ओमान की खाड़ी, क्योंकि ओमान इसी जगह है ना, तो इस वजह से ओमान की खाड़ी उत्तर पश्चिम वाले इलाकों को कहते हैं। और हारमूज जलडमरू मध्य भी इसी जगह आ जाता है ना, फारस की खाड़ी भी उसी जगह आ जाता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। आपको याद होगा मैसेडोनिया का जो सिकंदर था वो फारस की खाड़ी को जीतने के लिए निकला था। फारस की खाड़ी को जीतने के बाद वह निकल चला था भारत में, भारत में पोरस के साथ लड़ाई किया था, जो कि बाद में उसको झेलम नदी के पास, झेलम नदी के तट पर उनके सैनिक हार जाते हैं कह लीजिए एक तरह से, क्योंकि बहुत सारी वहाँ पे विरोधाभास हैं, उसको हम लोग देखेंगे हिस्ट्री वाले क्लास में। चलिए अब देखिए कोलाबा, कोलाबा जो लिखा हुआ है, कोलाबा प्रायद्वीप, कोलाबा प्रायद्वीप दोस्तों यूएसएसआर जो पहले रूस हुआ करता था, रूस का जब विघटन नहीं हुआ था तो उसे हम लोग यूएसएसआर के नाम से जानते थे, जो अब उन्नीस सौ इक्यानवे में उसका विघटन हो गया। अब उन्नीस सौ इक्यानवे दोस्तों, उन्नीस सौ उन्नीस नहीं, उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन हुआ और पंद्रह देशों में बट गया, ठीक है ना। इसके जो यूएसएसआर है दोस्तों, इसकी उत्तरी सीमा पर हुआ करता था, ठीक है ना, ये बात याद रखेंगे आप। इसके बाद जाफना प्रायद्वीप जो है, जाफना प्रायद्वीप ये कहाँ पे है, तो श्रीलंका का उत्तरी प्रांत, जो श्रीलंका है या भारत है, श्रीलंका का उत्तरी प्रांत के पास है, ठीक है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। यहीं पे L T, L T T E, L T T E आप लोग सुने होंगे, नहीं सुने होंगे तो बाद में कभी बताएंगे। इसी का वारदात हुआ था, एक घटना थी बहुत बड़ी, वहाँ पे कभी चर्चा करेंगे इसके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सोलह, सॉरी सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात कर लेते हैं। इसमें क्या बात किया गया है, शरीर का सबसे कठोर पदार्थ, आप लोग को पता होगा शरीर का सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है, तो इनेमल होता है, जो दांत के नीचे होता है, जिसपे दांत टिका होता है हमारा मसूड़ी, कभी काल के ब्रश करते समय वहाँ से ब्लड भी आ जाते हैं, तो उनका जो है कि, अ, उनको विटामिन सी की कमी हो जाती है, ठीक है, उसको याद रखेंगे। विटामिन सी में आंवला वगैरह सब खाइए, अ, फिट हो जाएंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे दंत वल्क यानी कि इनेमल, इनेमल जो होता है दोस्तों वह शरीर का सबसे कठोर हिस्सा होता है। अब देखिए हम बात कर लेते हैं कुछ हड्डियों को लेके, अ, बोन्स को लेके। खोपड़ी में कितनी हड्डी होती हैं, पूरे फेस को, खोपड़ी को लेके, हम केवल ऊपर की बात नहीं करें, जैसे हमारा यह फेस है पूरा, तो इसमें पूरी कितनी हड्डियाँ होती हैं बता देंगे, उनतीस हड्डियाँ होती हैं। उनतीस में से केवल खोपड़ी में ऊपर वाले हिस्से में हमारे आठ हड्डियाँ होती हैं और फेस पे चौदह हड्डियाँ होती हैं। चौदह आठ कितना हो गया, चौदह प्लस आठ, चौदह छब्बीस दो बाईस हो गया, बाईस और छः मतलब कि तीन तीन कान में होते हैं, बाईस और छः कितना हो गया, अट्ठाईस हो गया, और एक गर्दन के पास होता है, नेक के पास, यहाँ पे गर्दन जिस पे टिका होता है, तो अट्ठाईस एक उनतीस हो गया। इस तरह की हड्डियाँ होती हैं। अब देखिए कान की सबसे छोटी हड्डी तो बता देंगे स्टेपिस, ठीक है, इंटेपिस, स्टेपिस, इनकस, मैलस, ये तीनों हड्डी कान की होती हैं, ठीक है। एक कान में तीन हड्डी, एक कान में तीन हड्डी, मिला जुला के छः हड्डियाँ हो गई। इस तरह नेक्स्ट देखता देखा जाए तो हाथ में, जो हाथ होता है उसमें साठ हड्डियाँ होती हैं, सिक्सटी हड्डी होती हैं, मतलब सिक्सटी बोन्स होते हैं, एक हाथ में तीस, एक हाथ में तीस। जो ऊपर वाला हाथ का हिस्सा होता है दोस्तों उसको बोला जाता है ह्यूमरस बोन्स, ह्यूमरस बोन्स के नाम से जाना जाता है, ह्यूमरस, याद रखेंगे। इसके बाद पैर, दोनों पैर का अगर मिला के देखा जाए हम लोग तो दोनों पैरों में भी आपके कितनी हड्डियाँ होती हैं तो आप बताएंगे साठ, मतलब कि तीस इसमें, तीस इसमें। तो बोन्स इसमें जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसे फीमर हड्डी बोला जाता है। पूरे शरीर का सबसे बड़ी हड्डी फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है, थाई की हड्डी, ठीक है। इसके बाद जो घुटना होता है हम लोग का, पटेला, पटेला या पटेला हड्डी के नाम से जाना जाता है। और पैर के नीचे टांग में दो हड्डियाँ होती हैं, याद रखेंगे, एक टिबिया होता है, एक फिबुला होता है। तो जो पैर का टांग होता है, या ऊपर जांघ का हिस्सा हो गया या नीचे इस तरह की हड्डियाँ हो गई। जो आगे वाली हड्डी होती है दोस्तों उसको टिबिया बोला जाता है और पीछे वाली हड्डी को फिबुला बोला जाता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
इक्राइन ग्रंथि, यह बायो वाला क्लास आपका बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है, आप उसमें पढ़ेंगे बहुत अच्छे से, ठीक है ना। चलिए अठारह नंबर देखते हैं क्वेश्चन, अठारह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए बताइए तो क्वेश्चन नंबर अठारह, इक्राइन ग्रंथि का प्रमुख कार्य क्या है? तो बताएंगे आप पसीना उत्पन्न करना। जैसे हम लोग को जो पसीना अगर नहीं दोस्तों, पसीना उत्पन्न करना ना, तो question number C is right होगा, क्वेश्चन नंबर सी राइट होगा, ठीक है। पसीना उत्पन्न करना, जैसे कि हम लोग की बॉडी बहुत ज़्यादा जब रेजिस्टेंस हो जाती है हमारी बॉडी में और बहुत ज़्यादा डिजीजेस होने लगते हैं, और डिजीजेस न हो इस वजह से पसीना का निकलना, मतलब कि पसीना निकलता है, जिसके अंदर पसीना नहीं निकलेगा दोस्तों तो वह उसके अंदर बहुत सारे डिजीजेस छुपे हुए होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा आगे जाके प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, है ना। तो याद रखेंगे जो पसीना निकलता है रेजिस्टेंस हम लोग का कम हो जाता है, रेजिस्टेंस निकलता है, मतलब कि जैसे कि तार में वायर में रेजिस्टेंस के कारण क्या होता है, करंट नहीं फ्लो कर पाता है ज़्यादा तेज़ से, उसी तरह बॉडी में हमारे अगर रेजिस्टेंस होगा, पसीना नहीं निकलेगा तो हम लोग का बॉडी हेल्थ नहीं रहेगा, हेल्दी नहीं रहेगा। तो याद रखेंगे यह इक्राइनल, इक्राइन जो ग्रंथि है यह इसका प्रमुख कार्य क्या होता है, तो बता देंगे पसीना उत्पन्न कराना, ठीक है ना। इक्राइन ग्रंथि होना चाहिए सबके शरीर में। इसके बाद कुछ बातें और कर लेते हैं, जैसे कि अगर आप देखें तो आपका जो त्वचा का रंग होता है, दो त्वचा की रंग की बात किया है ना यहाँ पे, त्वचा की रंग मेलेनिन, मेलेनिन एक प्रोटीन है दोस्तों, मेलेनिन, तो याद रखेंगे मेलेनिन के कारण ही हमारा शरीर का कलर पता चलता है, कलर त्वचा का रंग उत्पन्न होता है ना, कोई गोरा है कोई सांवला है, इस तरह का रंग। अब इसके बाद देखते हैं शरीर का जो रोम होता है, मतलब बाल होता है, वो उत्पन्न करने वाला हार्मोन्स क्या है, तो बता देंगे टेस्टोस्टेरोन। क्या दोस्तों, देखो यहाँ पे बात किया है ना, रोम, शरीर के बाल और उत्पन्न रोम की बात किया हुआ है, तो यह किससे उत्पन्न होता है, कौन सा हार्मोन्स होता है, बता देंगे टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन यह मानव ने बोला जाता है मेल हार्मोन है, मेल हार्मोन, मेल हार्मोन एक ही होता है, आप लोग याद रखेंगे टेस्टोस्टेरोन, जिससे दाढ़ी मोच ये सब आते हैं। एक होता है दोस्तों फीमेल हार्मोन की बात कर लेते हैं, female, female hormone progesterone, progesterone, progesterone. एक होता है टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्ट्रोन, प्रोजेस्ट्रोन और एस्ट्रोजन दोस्तों, एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन तो मेल हार्मोन है, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन, ठीक है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन ये दोनों फीमेल हार्मोन है। जो प्रोजेस्ट्रोन होता है दोस्तों ये प्रेगनेंसी के दौरान यह हार्मोन रिलीज होता है, और जो एस्ट्रोजन होता है इस हार्मोन्स का स्रावण जब होता है ग्रेफिनिन, फुटिकाओं, ग्रोमिन, याद रखेंगे ग्रेफिन, ग्रेफियन, ग्रेफियन फुटिकाओं, याद रखेंगे पुटिकाओं, जब आप बायो पढ़ेंगे वहाँ पे डिटेल में आपको लोग पढ़ाया जाएगा। ग्रेफीन पुटिकाओं से यह स्रावित होते हैं, इसको याद रखेंगे। अच्छा बताइए जो हमारा वृद्धि संबंधी हार्मोन होता है यह क्या होता है, कब उत्पन्न होता है, तो किससे उत्पन्न होता है, बता देंगे एड्रेनिल ग्रंथि, एड्रेनिल, एड्रेनिल ग्रंथि, ठीक है, एड्रे, एड्रेनिलिन ग्रंथि, इसको हम बोला जाता है लड़ो उड़ो हार्मोन, ठीक है ना, इसको भी याद रखेंगे आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
एक मिनट दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उन्नीस ध्यान से आप लोग देखिए, थोड़ा सा दिक्कत हो गया था, कोई बात नहीं। लेकिन क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात कर लेते हैं। गन्ने की लाल सड़न के लिए कौन जिम्मेदार होता है? Red rot of sugar canes. तो याद रखेंगे जो गन्ने की सड़न होती है वो कोले कोलेटोट्राइकम फैलकेटम के नाम कारण होता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। अब पादन पादप हार्मोन्स के बारे में कुछ बातें कर लेते हैं। वैसे हम लोग जब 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 आपका बायो स्टार्ट होगा, बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है, सारे सब्जेक्ट स्टार्ट हैं, बस बायो नहीं स्टार्ट है, बायो भी बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा, आप लोग बिल्कुल भी चिंता ना करें, ठीक है ना। चलिए पादप हार्मोन्स की बात कर लें, जैसे ऑक्सिन, ऑक्सिन हो गया पादप हार्मोन्स, इसके बाद जिब्रेलिन हो गया, सबका यूज बताएं बताया जाएगा आपको, जिब्रेलिन्स हो गया, ठीक है ना। जिब्रेलिन्स के बाद साइटोकाइनिन्स हो गया, साइटोकाइनिन्स पूछ लिया जाता है, चार ऑप्शन देगा, बोलेगा कौन सा पादप हार्मोन है, वृद्धि रोधक हार्मोन हो गया, ये सब आपके पादप हार्मोन है दोस्तों, ठीक है। इस, इस तरह याद रखेंगे। इस तरह एक और हम लोग देखा जाए तो जाइलम और फ्लोएम होता है, जाइलम और फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम का काम यह होता है कि हमारे जड़ से, मतलब कि नीचे से ऊपर पानी का जल ले जाना, जैसे पता चल रहा है हमको नाम से ही। अब फ्लोएम मतलब फूड का फूड का फूड ले जाना, मतलब कि उनका खाना, ठीक है, उनके जड़ से लेकर ऊपर तक ले जाना, या फिर ऊपर से पत्तियों में खाना बनता है ना, तो पत्तियों से लेकर नीचे लेके आना, ठीक है ना, इस तरह का वहन करना करता है फ्लोएम। तो याद रखेंगे फ्लोएम और जाइलम का क्या काम है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे ध्यान से, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो बता देंगे अठारह सौ पचासी। अब देखिए यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे आपको, बस एक ट्रिक याद कर लीजिए, वन टू वन, देखिए फिर से लिखते हैं हम इसको थोड़ा ऊपर से, one two, B for Banerjee, N for Naoroji, T for T for Tyeb और you for George Yule, ठीक है। बनर्जी, बनर्जी, नौरोजी, तैयब जी, जॉर्ज यूल, ठीक है। अब यहाँ लिख लीजिए अठारह सौ पचासी, अठारह सौ छियासी, सत्तासी और अट्ठासी, इस तरह लिख लीजिए। अब देखिए जो अठारह सौ पचासी का हुआ था कांग्रेस अधिवेशन, आईएनसी का अध्यक्षता, वो बॉम्बे में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? बॉम्बे में। इसकी अध्यक्षता कौन किया था? बनर्जी ने किया था। इसके बाद नौरोजी ने अठारह सौ छियासी में किया था, तो याद रखेंगे नौरोजी ने अठारह सौ छियासी में किया था। कहाँ पे किया था? कलकत्ता में, कलकत्ता में किया था, और यह बॉम्बे में किया था, ठीक है। इसके बाद जो अठारह सौ सतासी में हुआ था तैयब जी द्वारा, तैयब जी ने किया था, ये कहाँ किया था? मद्रास, जो इस समय चेन्नई है आपका फिलहाल में, ठीक है दोस्तों। इसके बाद George Yule, U for George Yule, George Yule ने अठारह सौ अट्ठासी में किया था, ये कहाँ किया था तो बता देंगे आप कहाँ किया था, तो बता देंगे इलाहाबाद में, इलाहाबाद जो इसमें प्रयागराज है। तो इस तरह याद कर सकते हैं वन टू अठारह सौ पचासी, छियासी, सतासी, अट्ठासी और बकमा, B K M A, Bombay कलकत्ता, मद्रास और इलाहाबाद, इस तरह याद कर सकते हैं, बनर्जी, नौरोजी, तैयब जी, जॉर्ज यूल, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, आप लोग को थोड़ा सा कुछ क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। चलिए ये क्वेश्चन सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों, अगर आप लोग नहीं पढ़ते हैं तो आप लोग की यह गलती होगी। आप लोग को अगर अच्छी चीज़ प्रोवाइड की जा रही है तो आप लोग अच्छे कंटेंट्स के साथ जुड़िए हमेशा, जहाँ भी देखिए अपने फ़ायदे के लिए जुड़िए, है ना। चलिए बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है आप बता देंगे, औरंगाबाद। औरंगाबाद कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है। औरंगाबाद महाराष्ट्र का एक जिला है। अब बताएंगे न्यू दिल्ली की बात जब किया गया, न्यू दिल्ली में की स्थापना जो हुई थी 1911 में हुई थी, ठीक है। लॉर्ड हार्डिंग वायसराय उस समय थे और 1912 में यह राजधानी इसको बनाया गया था, 1912 में, ठीक है। 1911 में इसकी आ, बिल मतलब कि लाया गया था, 1912 में इसको पूर्णतः राजधानी बना दिया गया, ये याद रखेंगे। इसके बाद 1927 में हमारा क्या बना, सॉरी दोस्तों यह दिल्ली था, पहले दिल्ली की स्थापना हुई थी 1911 में और 1912 में दिल्ली को ही कैपिटल बनाया गया, ठीक है ना, याद रखेंगे। 1911 में दिल्ली का दिल्ली का फॉर्मेशन फॉर्मेशन करने के लिए बिल मतलब कि कैपिटल बनाने के लिए बिल पारित होता है और 1912 में इसको कैपिटल बना दिया जाता है फाइनली, ठीक है। और उन्नीस सौ सतासी में सत्ताईस में उन्नीस सौ सत्ताईस में आपका बनता है नई दिल्ली, 1927 में नई दिल्ली बनता है और 1931 में लगभग उन्नीस सौ लगभग क्या करेक्ट है दोस्तों, 1931 में आपका यह नई दिल्ली आपका आपके भारत का कैपिटल बन जाता है, आप लोग याद रखेंगे इसको, ठीक है ना। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब देखिए जो इस समय आप लोग विवाद छिड़ा होगा अक्साई चीन वाला, तो देख रहे होंगे। अच्छा दिल्ली का एरिया कितना है बता दीजिए, तो जैसे दिल्ली है यहाँ पे, ये आपका हरियाणा हो गया, ये आपका यूपी हो गया, तो गाजियाबाद, बिल्कुल यूपी का गाजियाबाद दिल्ली के आधे हिस्से में चला जाता है, है ना। तो ये वही नई दिल्ली के नाम से, दिल्ली के नाम से जाना जाता है, आप लोग याद रखेंगे गाजियाबाद यूपी में आता है। गाजियाबाद ही लास्ट छोर है जो कि दिल्ली से बॉर्डर अपना शेयर करता है, ठीक है ना दोस्तों। चलिए दिल्ली की एरिया कितनी है तो बता देंगे चौदह सौ चौरासी किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। जो अक्साई चीन है दोस्तों, अगर देखा जाए लद्दाख वाला ये एरिया, यह वाला एरिया, तो यहाँ पे जो अक्साई चीन है इसका अगर एरिया केवल देखा जाए, जो चीन इस समय हड़पा हुआ है, तो अड़तीस हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर स्क्वायर, देखिए कितना बड़ा है, मतलब कितनी दिल्ली उसमें आ जाएगी। देखिए इतने चौदह सौ चौरासी से डिवाइड कर लीजिए इसको तो पता चल जाएगा आपको कितनी दिल्ली आ सकती है अक्साई चीन में, मतलब इतना ज़्यादा एरिया हमारा हड़पा हुआ है और बोलता है कि कहाँ पे कुछ हम कुछ कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए उसको तो बहुत कुछ करने का मन करता है लेकिन जाने दो, छोड़ देते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी, तो बताएंगे लंदन में जो इंडिया हाउस की स्थापना किया गया था किसके द्वारा किया गया था, तो बता देंगे श्याम जी कृष्ण वर्मा, श्याम जी कृष्ण वर्मा, जो आपके ऑप्शन नंबर सी है वो राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए जो हिंदू बिल आया था, हिंदू बिल की बात कर लेते हैं दोस्तों।
क्योंकि यहाँ से हिंदू बिल जुड़ा हुआ है। तो हिंदू बिल उन्नीस सौ चौवन में आया था, आप लोग याद रखेंगे उन्नीस सौ चौवन में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने इसको बनाया था। बाद में जवाहरलाल नेहरू जी ने इसको अपने पहले पीएम की अध्यक्षता में नहीं, बाद में जब वो जीत के आते हैं दोबारा तो उसको पारित करवाते हैं, इसको याद रखेंगे। इसके लिए बहुत ज़्यादा विरोध होता है, ठीक है ना। यह भारत का पहला कानून, पहले कानून मंत्री भी रहते हैं आपके, ठीक है, भीमराव अंबेडकर जी, आप लोग याद रखेंगे भीमराव अंबेडकर जी। और बी डी सावरकर की बात आया है तो बी डी सावरकर आप लोग याद कर लीजिए। बी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा था, याद रखेंगे, ठीक है ना। आप लोग इस इनको याद रखेंगे। अभी आप लोग सुन रहे होंगे, ये चर्चा में था, अमित शाह ने एक बयान दिया था कि वीर सावरकर जी स्वतंत्रता संग्राम का नाम नहीं देते तो हमारे बच्चे इस विद्रोह का नाम क्या दे देते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो वीर सावरकर ने नाम दिया है स्वतंत्रता संग्राम, अगर इसको वीर सावरकर ने स्वतंत्रता संग्राम का नाम नहीं देते तो हमारे बच्चे क्या कर देते, इसे विद्रोह का नाम से, विद्रोह के नाम से जानते हैं। ये बात किसने कही थी, तो अमित शाह ने किया था। अमित शाह के बेटे का नाम क्या है, जय शाह। जय शाह किसके सेक्रेटरी हैं, तो बता देंगे बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं, बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीसीसीआई की जो फॉर्मेशन हुआ था कब हुआ था, उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था। और इसी तरह आईसीसी है, ICC international cricket cricket council, इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ नौ में हुई थी, है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। जब हमें अत्यधिक ठंड लगती है या हम भयभीत होते हैं तो कौन सा मांसपेशी मांसपेशियों के सिकुड़ जाने के कारण रोंगटे खड़े हो जाते हैं? तो बताइए कौन से मांसपेशी होता है जिसके कारण रोंगटे खड़े हो जाते हैं? तो आप बताएंगे तेईस का कौन सा क्वेश्चन सही हो जाएगा, option number B, arrector pili, arrector pili, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अच्छा देखिए इसमें एपिडर्मिस की बात आया है, तो एपिडर्मिस यह शरीर के बहुत पतला बाहरी परत होता है जो कि हमारे शरीर का स्किन जो होता है ऊपर का, उसको सुरक्षा प्रदान करता है ना। अब इलास्टिन की बात किया है, इलास्टिन क्या होता है, इलास्टिन का मतलब हो गया दोस्तों, याद रखेंगे, इलास्टिन का मतलब हो गया कि जो आपकी त्वचा होती है आपके शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है, है ना, जो शरीर के तापमान को नियंत्रित करने से लेकर अपने अंगों की रक्षा करता है। आपकी त्वचा को कैलोजन, कैलोजन याद रखेंगे जो यहाँ पे आया हुआ है, कैलोजन और इलास्टिन दोनों का एक ही काम होता है। कैलोजन और इलास्टिन की ताकत और लचीलापन मिलते हैं, इन्हीं के कारण लचीलापन और हमको क्या मिलता है, हमारे त्वचा को ताकत मिलता है ना, याद रखेंगे इस चीज़ को। तो यह हमारे जो स्किन होता है उसकी बनावट से संबंधित होते हैं, उसकी बनावट का आधार होते हैं इलास्टिन और कोलेजन, ठीक है ना, इसको याद रखेंगे आप लोग। चलिए अब मोर, देखिए यहाँ पे मोर को राष्ट्रीय पक्षी की पक्षी कब घोषित किया गया? तो हो देखिए कितने इजी क्वेश्चन है, देखने से तो इजी लग रहा है लेकिन पूछा गया है बिल्कुल धमाल। बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज जाते हैं या फिर बच्चों को लगता है बहुत इजी क्वेश्चन है, क्यों नहीं आ रहा है, और बच्चे उस चक्कर में बहुत सारे क्वेश्चन गलत कर देते हैं। देखिए कितना टफ क्वेश्चन बना दिया है। मोर को राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया? लोग पढ़ के जाते हैं मोर राष्ट्रीय पक्षी है, बाघ राष्ट्रीय पशु है, फ्लैग राष्ट्र आपका झंडा कौन सा है, तिरंगा राष्ट्रीय फ्लैग है, ठीक है, जो आपका डॉल्फिन है वो राष्ट्रीय जलीय जीव है। इस तरह बच्चे पढ़ के जाते हैं, लेकिन यह सब बच्चे नहीं पढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या पूछ दिया है, मोर के राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया, तो तुरंत बता देंगे उन्नीस सौ तिरसठ में घोषित किया गया, है ना।
पढ़े थे कभी? सच्ची आ, सच सच बताइएगा, अगर पढ़े थे तो बहुत अच्छी बात है। जिसको आ रहा था मतलब उसको एग्जाम इस बार जो है NTPC निकालेगा, जिसको ये क्वेश्चन आ रहा था वो NTPC इस बार क्लियर करेगा, हंड्रेड परसेंट क्लियर करेगा, ठीक है ना। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरसठ में मोर को राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ तिरसठ में घोषित किया गया। भारत का जलीय जीव कौन है इस समय? तो बता देंगे डॉल्फिन है, ठीक है। इसको डॉल्फिन जो है दोस्तों, इसका एक एक्ट भी आया है इस बार का सेवेंटी फोर गणतंत्र दिवस पर आ, हम एक वीडियो भी बनाए हैं, उसमें डॉल्फिन और आपका जो स्वास्थ्य हेल्थ सेक्टर हो गया और आपका इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में जो लाल किले से मोदी जी ने बात किया है, तो उसके बारे में हमने बात किया है, आप लोग आके देख सकते हैं वीडियो को, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे आपका। इसके बाद दोस्तों अगर देखा जाए तो आपका जो चौबीसवां क्वेश्चन है, इसमें अगर देखा जाए इसको जो आपका डॉल्फिन है, डॉल्फिन जो जलीय जीव है आपका, उसको हम लोग आई आई you C N, ठीक है, आई you C N के लिस्ट में, रेड लिस्ट में इसको डाल दिया गया है, ठीक है, आई you C N के रेड लिस्ट में डॉल्फिन को डाला गया। डॉल्फिन इस समय भारत में कितने हैं तो बता देंगे अड़तीस सौ है, अड़तीस सौ है, ठीक है ना दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के चल चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। भारत, भारत के सर्वोच्च भारत के सर्वोच्च साहित्यकार पुरस्कारों में से एक ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई? तो आप लोग को अगर सारे पुरस्कार पढ़ने हैं बारह से तेरह मिनट आइए प्लेलिस्ट में, हम आपसे विनती ही करते हैं, समझ लीजिए आप लोग आइए, क्योंकि आप लोग को एग्जाम निकालना, आप लोग की जितनी चिंता है उससे ज़्यादा चिंता हमें है कि हमारे बच्चे एग्जाम निकालें, ठीक है ना। तो आप लोग आइए प्लेलिस्ट में, एक भी ऐसा अवार्ड भी नहीं है, अवार्ड नहीं है कि जो हमारे प्लेलिस्ट में नहीं है। आप लोग आइए, बिल्कुल हिस्ट्री से लेकर उसका हिस्ट्री तक जानिए दोस्तों, 2020 तक पूरा सब कुछ जानिए। आइए प्लेलिस्ट में सब कुछ सारे अवार्ड के बारे में पढ़िए, नोबल हो गया, ऑस्कर हो गया, दादा साहब फाल्के हो गया, सब कुछ अलग अलग सेपरेट सेपरेट वीडियो बारह तेरह मिनट का आप लोग देखिए यहाँ पे। अब एक ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी बता देंगे उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। अब देखिए सारे के बारे में बताते हैं, जैसे भारत रत्न का स्थापना कब हुआ था तो उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, ठीक है ना। नोबल अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी तो उन्नीस सौ एक में हुआ था, अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, ठीक है। डायनामाइट का आविष्कार भी अल्फ्रेड नोबेल ने किया है, इसको याद रखेंगे। स्वीडन के स्टॉकहोम से दिया जाता है, ठीक है। नोबेल अवार्ड छः फील्ड में दिया जाता है, आप लोग को पता होगा। इसके बाद दोस्तों ऑस्कर अवार्ड की स्थापना कब हुई थी तो बता देंगे उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। यह अमेरिका द्वारा दिया जाता है, फिल्म जगत का सबसे बड़ा अवार्ड है। दादा साहब फाल्के अवार्ड का शुरुआत कब हुई थी तो बता देंगे उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, ठीक है। यह भी भारत का फिल्म जगत का सबसे बड़ा अवार्ड है। दो हज़ार उन्नीस वाला किसको दिया गया तो बता देंगे अमिताभ बच्चन जी को, महानायक श्री अमिताभ बच्चन को दिया गया, ठीक है। इस बार देखा जाए तो एशिया, एशिया का जो नो, नोबेल अवार्ड बोला जाता है रेमन मैग्सेसे कब स्टार्ट हुआ था तो बता देंगे उन्नीस सौ अट्ठावन में स्टार्ट हुआ था, उन्नीस सौ अट्ठावन में। यह किसकी याद में दिया जाता है तो बता देंगे फिलीपींस के राष्ट्रपति की याद में इसको दिया जाता है। मैन बुकर पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? साहित्य के फील्ड में मैन बुकर दिया जाता है उन्नीस सौ उनहत्तर से इसको भी दिया जाता है, इसको याद रखेंगे। पुलित्जर अवार्ड यह भी साहित्य के फील्ड में उन्नीस सौ सत्रह से दिया जाता है, आप लोग इसको याद रखेंगे। ये सारे award most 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 important है दोस्तों, इसको आप लोग याद करिएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, सॉरी आंसर दिख गया, कोई बात नहीं। चलिए, भारत में आयुर्वेद, आयुर्वेद के कुल कितने भाग हैं तो बता देंगे, मोस्ट इजीली क्वेश्चन है, तो आठ हैं। अब आठों का नाम सुन लीजिए, काम चिकित्सा, शल्य तंत्र, साल कियत साल, इसको बोला जाता है साल, तीसरा जो है सालक्य, सालक्य तंत्र, ठीक है, सालक्य तंत्र नाम से जाना जाता है। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट है इसको जाना जाता है कौमार नृत्य, कौमार वृत्य, वृत्य, ये चौथा है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है जो पांचवा है, इसको बोला जाता है अगध, अगध तंत्र, अगध तंत्र पूछा जा सकता है दोस्तों, ऑप्शन में देकर चार दे देगा, तीन दे देगा, उसमें से एक नहीं रहेगा। भूत विद्या, भूत विद्या यह आपका छठा है। भूत विद्या के बाद आपका आ जाता है रसायन तंत्र, रसायन तंत्र, रसायन तंत्र, ठीक है ना। इसके बाद आ जाता है आठवां जो है वाजीकरण, वाजीकरण, यह सब जो हैं आपके आयुर्विद्या के आठ भाग हैं, ठीक है, याद रखेंगे इसको। चलिए नेक्स्ट आ जाता है जेट धाराएं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जेट धाराएं के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं I F geography में, बिल्कुल मैप के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है। अब देखिए जेट धाराएँ कहाँ प्राय कहाँ पे पाई जाती हैं तो बता देंगे आप कहाँ पाई जाती हैं, क्षोभ मंडल में, क्षोभ मंडल में पाई जाती हैं। अब देखिए कितने हमारे पार्ट होते हैं, कितने हमारे मंडल होते हैं तो आप बता देंगे। पहला क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, उसके बाद आयन मंडल, उसके बाद होता है बहिर्मंडल। देखिए अगर नीचे से 10 किलोमीटर का एवरेज देखा जाए तो आपका जो ऊंचाई होता है ध्रुवों पर वो 8 किलोमीटर तक होता है क्षोभ मंडल का, और विषुवत रेखा से अगर देखा जाए तो 18 किलोमीटर तक होता है, ठीक है ना, क्षोभ मंडल का ऊंचाई। और क्षोभ मंडल में ही दोस्तों जो अगर देखा जाए क्षोभ मंडल में ही क्षोभ मंडल में जितने भी गतिविधि होते हैं ये वाले कि मौसम चेंज हुआ, बारिश हुई, बादल गरज, सब इसी में होता है, क्षोभ मंडल वाले में होता है। इसके बाद समताप मंडल आ जाता है। समताप मंडल को बोला जाता है स्ट्रेटोस्फीयर और क्षोभ मंडल को ट्रोपोस्फीयर। तो स्ट्रेटोस्फीयर में दोस्तों नीचे से यानी कि 10 किलोमीटर से लेकर 50 किलोमीटर तक होता है। और इसी स्ट्रेटोस्फीयर में आपका ओजोन, ओजोन, ओजोनोस्फीयर के नाम से एक लेयर है जो कि पराबैंगनी किरणों को रोकता है भारत में आने से, इंडिया मतलब पूरे वर्ल्ड में आने से <laughs> दोस्तों, धरती में आने से, ठीक है, याद रखेंगे इसको। अब देखिए समताप मंडल में ही जहाज वगैरह जैसे आपके एरोप्लेन हो गए ये सब उड़ते हैं क्योंकि वहाँ पे कोई मौसमी घटनाएं नहीं होती हैं। इसके बाद आ जाता है आपका मध्यमंडल। मध्यमंडल 50 से 80 किलोमीटर तक होता है। इस मंडल में तापमान में एकाएक गिरावट आ जाता है, कभी कभी आ जाता है तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे आ, हमारे मिसाइल्स वगैरह नहीं आ, होते हैं। मिसाइल्स को जो लॉन्च होता है, मिसाइल जो कृत्रिम मिसाइल होते हैं उसको हम लोग आयन मंडल में रखते हैं, इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। अब देखिए आयन मंडल मतलब आयनोस्फीयर, नेक्स्ट वाला इसके ऊपर जो चौथा है आयनोस्फीयर, 80 से 640 किलोमीटर तक होता है। इसमें वैद्युत आवेशित कणों की अधिकता होती है। इसकी ऊंचाई जो होती है तापमान इसकी ऊंचाई का ऊंचाई के साथ इसका तापमान भी बढ़ता है, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे उसका तापमान बढ़ता चला जाता है। इसके बाद बहिर्मंडल जिसे बोलते हैं एक्सोस्फीयर, इसकी ऊंचाई 640 से 1000 किलोमीटर तक होती है दोस्तों। उसके ऊपर मतलब कि हाइड्रोजन गैस, मतलब कि ये सब गैसें पाई जाती हैं जो कि बहुत हल्की गैस होती है, जैसे हाइड्रोजन हीलियम से मिलके ही सन का जो संलयन होता है उस संलयन क्रिया से ही सन बनता है, सन की एनर्जी बनती है। आप लोग याद रखेंगे, एक संलयन होता है, एक विखंडन होता है। तो संलयन से सन की एनर्जी और आपका विखंडन से जैसे बम वगैरह हो गया, ये सब बनाए जाते हैं ना, विखंडन क्रिया पे आधारित होती है, उसी क्रिया पे आधारित बनाया जाता है। जैसे कि आपका बहिर्मंडल है उसमें N two O two H E और एच टू, ठीक है, मतलब हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हीलियम की अलग अलग परतें होती हैं इसमें, ठीक है, इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, question number twenty eight, most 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 important. चलिए, कौन सा एंजाइम दूध को पचाने में सहायक होता है? तो कौन सा होता है? रेनिन, याद रखेंगे रेनिन। अब देखिए सबके बारे में बताते हैं। दूध का खट्टापन, इसके बारे में हम पिछले वाले में भी वीडियो में डिस्कस किए हैं। चलिए वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो, जैसे कि हम यहीं पे इसको छोटा सा देख लेते हैं। अच्छा, दूध दूध का खट्टापन किसके कारण होता है बता देंगे, लैक्टोमीटर, सॉरी लैक्टोबैसिलस वायरस है, लैक्टोबैसिलस के कारण, ठीक है ना, बैक्टीरिया एक है, बैक्टीरिया वायरस नहीं दोस्तों, बैक्टीरिया के कारण, लैक्टोबैसिलस नाम का बैक्टीरिया के कारण दूध खट्टा हो जाता है, इसको याद रखेंगे। दूध का शुद्धता किससे मेजर किया जाता है? तो लैक्टोमीटर से, लैक्टोमीटर से याद रखेंगे, ठीक है। पेप्सिन, ट्रिप्सिन ये हमारे एंजाइम्स हैं, आप इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ की बात करते हैं। हिम तेंदुआ का निवास स्थान हेमिस नेशनल पार्क, जो हिम तेंदुआ का निवास स्थान है, पहले तो ये याद कर लीजिए, क्वेश्चन से एक आंसर मिल गया, हेमिस नेशनल पार्क में है। अब हेमिस नेशनल पार्क कहाँ स्थित है बता देंगे, जम्मू कश्मीर में स्थित है। अब देखिए दोस्तों, सॉरी जम्मू कश्मीर में स्थित था, जम्मू कश्मीर में स्थित था, लेकिन पाँच अगस्त, पाँच अगस्त उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को, मतलब 2019 में इसको पारित किया गया, एक्ट बना, बिल बना, और 31 अक्टूबर जिस समय वल्लभ भाई पटेल जी का जन्मदिन होता है 31 अक्टूबर को, ठीक है, उसी समय इसको बना दिया गया, दो यूटी में बांट दिया गया जम्मू कश्मीर को, एक आपका जम्मू कश्मीर, एक लद्दाख, ठीक है ना। तो इस समय बताएंगे जो हेमिस नेशनल पार्क है दोस्तों कहाँ पे है, तो बताएंगे लद्दाख में है। आप question number B is right है, क्योंकि इसका आंसर ए दिया हुआ है, आप लोग क्वेश्चन नंबर बी लगाएंगे, इसको ध्यान से लगाएंगे दोस्तों, क्योंकि इस समय अगर देखा जाए फिलहाल में तो यह लद्दाख वाले सेक्टर में आता है। लद्दाख में दो जिले हैं और जम्मू कश्मीर में बीस जिले हैं, ठीक है ना, इसको याद रखेंगे आप। इसके बाद कुछ नेशनल पार्क के बारे में बात कर लें हम लोग, कर लेते हैं, कर लें, चलिए कर लेते हैं। अच्छा, जम्मू कश्मीर में अगर देखा जाए तो most important Kishtwar national park, Kishtwar, इसको इस तरह याद कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे हमेशा वार होता है, पत्थरबाजी जम्मू कश्मीर में बहुत ज़्यादा होती है। वैसे तो फिलहाल का न्यूज़ है लगभग अस्सी फीसदी पत्थरबाजी जो है कम हुआ है, आप लोग इसको देख सकते हैं न्यूज़ में, ठीक है ना दोस्तों, न्यूज़ फिलहाल में है। तो याद रखेंगे जब से यह पाँच अगस्त से पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस से यह अलग दो यूटी बनाया, तब से अगर देखा जाए अब तक अस्सी परसेंट यहाँ पे पत्थरबाजी कम हुआ है, लगभग नक्सलियों को पचास परसेंट नक्सलियाँ नक्सलवादी वहाँ पे कम हुए हैं, अरेस्ट किया गया है, है ना। यह फिलहाल का न्यूज़ है। तो लद्दाख में आपका हेमिस नेशनल पार्क है, इंपॉर्टेंट है, और जम्मू कश्मीर में किश्तवाड़ नेशनल पार्क, इसको आप याद रखेंगे। इसके बाद एमपी में देख लेते हैं, मध्य प्रदेश में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे पन्ना हो गया, पेंच हो गया, माधव हो गया, बांधव हो गया, ये सब किसमें आ जाता है, एमपी में आ जाता है, है ना।
राजस्थान की बात कर लेते हैं, राजस्थान में जैसे आपका आ गया Kishtwar national park, Keoladeo national park, ये सब राजस्थान में आ जाते हैं दोस्तों, सरिस्का नेशनल पार्क, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सूर्य, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। अ, देखो इसका भी आंसर दिख गया, कोई बात नहीं, आप लोग समझदार हैं, अच्छे बच्चे हैं, ठीक है। चलिए, सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर किस माध्यम से, किस माध्यम के द्वारा आती है, तो बता देंगे आप किस माध्यम के द्वारा होती है, विकिरण, विकिरण, विकिरण मतलब कि रेडिएशन। अब देखिए आपको बताते हैं यहाँ पे रेमर ने खोजा था, रेमर, रेमर ने खोजा था कि प्रकाश की किरणें सीधी चलती हैं, प्रकाश की किरणें का स्पीड कितना होता है, तीन गुणे दस के पावर आठ, दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है, या फिर तीन गुणे दस के पावर पाँच किलोमीटर पर सेकंड होता है। याद रखेंगे आठ दशमलव तीस सेकंड में, मतलब कि मिनट में, आठ दशमलव तीस मिनट में प्रकाश की किरणें ऊपर से नीचे आती हैं, धरती पे आती हैं। पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण होता है दोस्तों, उसका चौबीस गुना गुरुत्वाकर्षण हमारे सन पे होता है, इसको याद रखेंगे। पृथ्वी का पलायन वेग मतलब कि एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है, ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड होती है। अब इसमें चौबीस का गुणा कर लीजिए, उतना ज़्यादा होता है सन पे, ठीक है ना। इसके बाद अगर पूछा जाता है मून पे इसके वेलोसिटी कितना होता है, तो बता देंगे दो दशमलव चार के आसपास होता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखा जाता है तो अगर पूछा जाता है सन पे कौन सी गैस सबसे ज़्यादा पाई जाती है, तो हाइड्रोजन, और अस्सी परसेंट हाइड्रोजन पाया जाता है, लगभग उन्नीस परसेंट के आसपास में हीलियम, और एक परसेंट बचा तो अदर गैस पाए जाते हैं। नाभिकीय संलयन के क्रिया के कारण यहाँ पे एनर्जी, सन की एनर्जी बन पाती है, इसको याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखा जाए जो मून लाइट है, मून लाइट कितने सेकंड में कितने सेकंड में अर्थ पे आता है, तो बता देंगे वन पॉइंट टू सिक्स मिनट में, सेकंड नहीं दोस्तों, one point two six minute में आता है, इसको याद रखेंगे, है ना। लगभग अड़तीस सौ, अड़तीस सौ किलोमीटर के आसपास में डिस्टेंस है, और एक सौ पचास करोड़ किलोमीटर सन से अर्थ का दूरी है, इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए अगर देखा जाए उष्मा का संचरण कितने माध्यम से होता है, तो बता देंगे चालन मतलब कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। तो रेडिएशन के कारण आपको पता चलेगा, विकिरण के कारण उष्मा सन की उष्मा जो है अर्थ पे आती है। अब देखिए चालन क्या होता है, चालन इससे पदार्थ के कण के बिना परिवर्तन, मतलब बिना परिवर्तन के ही उष्मा फ्लो करती है, मतलब कि यह केवल ठोसों में होता है, इसको याद रखेंगे, यह केवल ठोस में होता है, ठीक है, ठोस में होता है। और संवहन मतलब कि कन्वेक्शन, इसमें उष्मा का संचरण कणों के स्थानांतरण के द्वारा ही होता है, जैसे कि इसमें गैस और द्रव भी आ जाते हैं, गैस और द्रव में ही यह उष्मा फ्लो कर पाती है, इसको याद रखेंगे, यानी कि संवहन भी हो गया, ठीक है। इसके बाद विकिरण, विकिरण तो आपको पता है, विकिरण का मतलब इस विधि, विकिरण जो होता है, इस विधि में उष्मा गर्म वस्तु से ठंडी, जैसे कि यहाँ पे कोई वाल है, वाल, और यहाँ पे आप खड़े हैं, यहाँ से आपको जब एनर्जी लग रही है, यहाँ पे आपको हीट पता चला है, तो यह विकिरण का माध्यम हो गया, ठीक है दोस्तों। इसे बोला जाता है रेडिएशन। रेडिएशन के कारण ही हम लोग को पता चल पाता है कौन सा रे, या फिर रेडिएशन के कारण ही कोई रे ऊपर से नीचे आ पाता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो आपको अच्छा लगा होगा टेस्ट, आप चिल कीजिए और अगले क्वेश्चन के लिए आप तैयार हो जाइए, क्योंकि हम अगला सेट लाएंगे तो उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराया जाएगा। तो आप लोग इसको एक जगह नोट किया करिए, जितने फैक्ट बताए जाते हैं वह प्लस क्वेश्चन। और बाकी अगर आप क्लासेस नहीं कर रहे हैं तो करिए दोस्तों, बहुत आपको फ़ायदा करेगा, क्योंकि जहाँ पे भी फ्री क्लासेस हो रहे हैं, यह मत समझिएगा कि जो अगर पैसा दे के आप खरीदेंगे तो उससे बेहतर नहीं कराया जाएगा, उससे हम बता रहे हैं दो गुना बेहतर। आप लोग जब एग्जाम देकर आएंगे NTPC railway group D का, तो यह बोलिएगा हमसे, हमारा नंबर ले लीजिए आप लोग चैनल से, नंबर ले लीजिए और वहाँ पे आप तुरंत कॉल करिएगा कि सर आपकी वीडियो से एक भी क्वेश्चन नहीं फंसा। अगर ऐसा बोल दिए तो हम समझ लीजिए कि आ, या फिर आकर डिसलाइक कर दीजिएगा, सारे लोग हमारे वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, ठीक है। इस तरह कर सकते हैं आप लोग। या फिर यह कहिएगा अगर फंसा तो, अगर फंस गया तो आकर बोलिएगा कमेंट में सर हाँ आपके वीडियो से ही सारे क्वेश्चन फंसे थे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम लोग हम आपसे अलविदा लेते हैं, मिलते हैं मिलेंगे नेक्स्ट टेस्ट के साथ। आप लोग बने रहिए और बाकी सारे क्लासेस देखिए। तो धन्यवाद दोस्तों, thank you और बाय बाय दोस्तों। आप लोग हेल्थ का ध्यान रख के पढ़ाई करिए। तो बाय बाय दोस्तों।